दोस्तों, मेरा नाम रविकान्त है और इंस्टीट्यूट ऑफ़ इंडियन थॉट की तरफ से मैं आप सबका स्वागत कर रहा हूँ इस व्याख्यान में, जिसे हमारे मित्र प्रोफेसर बजरंग बिहारी तिवारी देंगे। करीब चालीस मिनट तक बजरंग जी बोलेंगे और विषय है स्त्री स्वाधीनता और स्त्री कौमा स्वाधीनता और तुलसीदास। बजरंग जी गोंडा जनपद में पले बढ़े और इनकी उच्च शिक्षा इलाहाबाद तथा दिल्ली में हुई, दिल्ली विश्वविद्यालय में। हम लोग के बहुत पुराने मित्र हैं। जब भी हम लोग कहीं उलझते हैं भक्ति काव्य में या दलित साहित्य में, तो हम इनको तकलीफ देते हैं, ये हमारा मार्गदर्शन करते हैं, हमारी गुत्थियों को सुलझाते हैं और फिर हम आगे की राह पाते हैं। तो इन्होंने इन विषयों पर काम किया है। भक्ति संवेदना और सत्ता प्रतिष्ठान पर इनका पी एच डी था। भारतीय दलित आंदोलन और अंबेडकरी साहित्य के अध्येता के रूप में इनकी पहचान बनी। दिल्ली के देशबंधु कॉलेज में प्राध्यापक हैं। आ, उनकी नई किताबें हैं हिंसा की जाति, केरल में सामाजिक आंदोलन, कॉमा दलित साहित्य तथा दलित साहित्य एक अंतर्यात्रा। जब इंटरनेट पर चीजें जाती हैं छप के तो उसमें बहुत सारी चीजें गायब हो जाती हैं, पंक्चुएशन मार्क्स वगैरह वगैरह, इसलिए मुझे दिक्कत हो रही है इन किताबों को पढ़ने में। आ, तो माफी बजरंग जी, और मंच आपका है, फिर हम लोग बात करते हैं।
हाँ हाँ ठीक। ये विषय बड़ा आ, विवाद का आ, को आकर्षित करता रहा है। तुलसीदास खुद ही विवाद को आकर्षित करते रहे हैं, उससे निकल करके देखना आ, मुश्किल होता है उनको। आ, अच्छा, उनको इसका अंदाज था तुलसीदास को। आ, मैं दोहावली में एक उनका दोहा है जिसमें वो कहते हैं कि जो ये प्रतिष्ठा है ये पाप है और लग जाए तो आपको चैन से सोने नहीं मिलता, ना जिंदा रहते ना मरे हुए। <clears throat> मांगी मधुकरी खात जे सोवत गोड़ पसारी, पाप प्रतिष्ठा बढ़ी रही ताते बाढ़ी रारी। प्रतिष्ठा जो है वो पाप है, बढ़े तो फिर दुश्मन बहुत सारे पैदा हो जाते हैं। तो अब जे माने उनके ही भाई थे नंददास, उनके बारे में तो हमारी बातचीत नहीं होती। उनके आ, साथ में अनगिनत कवि हैं, उनको तो लेकर के हम बहुत नहीं मतलब लड़ाई के आ, मुद्रा में रहते इस पक्ष से उस पक्ष तक। तो लेकिन इनको लेकर के तो आ, है लड़ाई है, उनके रहते हुए लड़ाई है, है। जब थे तब भी उनके जो दोस्त थे अब्दुल रहीम खान खाना, उन्होंने इनको सिक्योरिटी गार्ड्स उपलब्ध कराए थे, नहीं तो आ, मैंने कि जान पर बनाई थी तुलसीदास के। जो अंतरकथा है वो ये है कि आ, कोई मतलब उस समय जिसको आज की भाषा में कहें हाशिए के समाज के लोग तो थे नहीं, हमला करने वाले थे पंडित जी लोग। तो ये जानना चाहिए कि वो कौन से लोग थे जिन्होंने और क्यों हमला किया। जो कहा जाता है वो ये कि भाई उन्होंने राम कथा जो संस्कृत में थी उसको हिंदी में कर, अवधी में कर दिया। ये ये तो बहुत चलता हुआ उत्तर है, मामला वो नहीं था। मानस के ही शुरू में उन्होंने बाकी जगहों पर भी इसके संकेत, लेकिन मानस में बहुत साफ साफ लिखा कि पहले मैं भी राम भक्त हुआ करता था, कथित राम भक्त हुआ करता था, अब उससे निकल आया हूँ। तो वो जो पुराने अनुभव हैं उसको अब बता रहे हैं, और जिस तरह से बताया है वो तो बड़ा अद्भुत है। आ, लिखा है कि ये जो राम भक्त अपने आप को कहलवाते हैं वो असल में ठग लोग होते हैं, और भक्त तो होते हैं, ऐसा नहीं कि भक्त नहीं होते, लेकिन वो राम के नहीं, उस बहाने वे भक्त होते हैं संपदा के, धन संपदा के, आ, काम वासना के और हिंसा के। ये उन्होंने तीन चीजें बताई हैं कि राम भक्ति की आड़ में वो इस तरह की भक्ति किया करते हैं। दोहावली का एक दोहा है, वो लाइन जो है वो ध्यान में रखनी चाहिए, बिल्कुल मानस के शुरू में ही है, वंचक भगत कहाए राम के, किंकर कंचन कोह काम के। तो ये उनके किंकर हैं। और कहा, और अगली लाइन में कहा कि मैं तो हरावल दस्ते में था उनके, मैं तो बिल्कुल आगे रहकर काम किया करता था। तिनमाह प्रथम रेख गति मोरी, मैं तो पहली रेखा का योद्धा हुआ करता था। तो ये है, इसीलिए आप देखें कि मैंने जो हमला है वो हमले के लिए कौन तैयार हुए होंगे उनके ऊपर।
तो ये है। लेकिन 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 आ, मतलब तब हमला किया, बाद में आत्मसात किया, ये भी वो अलग अलग अध्ययन का विषय बनता है। जब छत्तीस में प्रगतिशील आंदोलन आया, उसके पहले ही कुछ कुछ जमीन बनने लगी थी, तब भी माने छत्तीस से लेकर के पचास साठ तक तो बहुत हमले हुए। जो प्रगतिशील हैं, जो प्रगतिवादी हैं, उसमें दो खेमा ही बन गया, तुलसी विरोधी, तुलसी समर्थक। उदासीन कोई रह नहीं पाया उसमें कि नहीं हमारी इस पर कोई पोजीशन नहीं है, वो नहीं, कोई ना कोई पोजीशन लेनी पड़ी। तो तब भी ये रहा। जब वो थोड़ा सा शांत हुआ, माना गया कि नहीं भाई साहित्य को साहित्य की तरह ही पढ़ा जाए, या कुछ लोग मतलब तब भी हैं, अभी ऐसा भी नहीं है, लेकिन तब तक ये उभर गया अस्मिताओं का, तो अस्मिताओं के मुख्य शत्रु के रूप में चिन्हित किए गए, तो भी मतलब हमले की जद में रहे। तो वही मुख्य बात यही है कि जैसी जैसी मौजूदगी है इनकी जनता में, लोक में, वो बड़ा कारण बनता है उन पर हमले का। आ, एक बात पर हंसते हुए लगभग हाँ ऐसे ही उसी उसी आवाज में डॉक्टर अंबेडकर ने लिखा था कि देखिए मनुस्मृति को लोग क्या उसको मतलब श्रेय देते हैं। लोगों को लगता है कि मनु ने जाति व्यवस्था बनाई थी, आ, लगता है कि आ, उसने ये व्यवस्था कायम की थी। का ऐसा कुछ नहीं है, वो तो एक संग्राहक था। उस समय तक जितनी चीजें जाति को लेकर कही जाती थी उसने सब इकट्ठा कर दिया, इसलिए इतने उसमें कंट्राडिक्शंस हैं, इतने अंतर्विरोध है मनु में। और मनु कोई कोई व्यक्ति कोई सिस्टम थोड़ा बना सकता है। वर्ग का अध्ययन किया था उन्होंने और जानते थे कि वर्ग कैसे बनते हैं और कैसे फिर स्ट्रेटिफिकेशन होता है, कैसे जातियां बनती हैं। ये एक जो है, इसलिए इस बात को कह रहा हूं कि आ, मतलब बाद के अध्ययनों में इस आ, ये, ये पहलू अगर आपको ध्यान में ना रहे तो फिर हम भी बहुत चार्ज्ड हो जाते हैं। ये मतलब जानने के बजाय कि कि हमने उस उस वो जो दुनिया है, मतलब तीन तरह की दुनिया है जो तुलसीदास की रचनाओं में दिखाई पड़ती है। एक तो परंपरा से आती हुई राम काव्य की परंपरा है, आ, कथा की परंपरा है। बार बार कहते हैं कि मैं कथा कह रहा हूँ। एक तो कथा की परंपरा है वो, दूसरा उनका अपना समय, और तीसरा उनकी उनका जो यूटोपिया है। ये तीनों चीजें मिलकर के फिर एक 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 यूनिट बनाती हैं, और इस उस मतलब वो जो समाज दिखाई पड़ता है जिसमें तीनों चीजें उपस्थित हैं, उसमें अलगाने न के न कारण मतलब अलगा नहीं पाते, तो फिर लगता है कि नहीं इस बात पर आ, इनकी भर्त्सना होनी चाहिए, इस पर इनकी नहीं होनी चाहिए, ऐसा करके। तो एक एक मतलब एक सपाटपन इनके अध्ययन में तो है। आ, हमारे बात के जो अध्येता हैं उनमें एक सपाटपन तो आया है, एक पोजीशन ले ली है। हमारे साथ के जो कि मार्क्सवादी व्याख्या व्याख्याकार हैं वो कहते हैं कि कुछ रचनाकार उत्पादक वर्गों के साथ होते हैं और कुछ अनुत्पादक वर्गों के साथ होते हैं, दोनों के अलग अलग होते हैं। इसलिए जो है वो देखना चाहिए कि किस किस वर्ग के रचनाकार। जो मानस है या कवितावली है या गीतावली है, ये सब तो प्रबंध काव्य हैं। प्रबंध काव्य में किसी रचनाकार की का मंतव्य खोजना और कह पाना निर्भ्रांत कि देखिए यही उनकी पोजीशन है, ये खतरे का मामला होता है। इतने लोग बोल रहे होते हैं कि अब वहां पर वो बोल रहा है कि कौन बोल रहा है हम नहीं जानते। तो इसलिए देखना चाहिए कि आ, कोई ऐसी किताब लिखी है क्या जहां पर आ, म, मतलब उसके उसका सिद्धांत पक्ष आया हो। जैसे आ, गोदान के आधार पर आ, या रंगभूमि के आधार पर जो कुछ किया गया प्रेमचंद के बारे में, तो वो तो कहें कि वही था कि उसको उसको ज, मतलब अगर मैं प्रेम करता हूँ प्रेमचंद से तो मुझे वो सारी चीज़ें दिखाई पड़ जाएंगी जो प्रेम वाली हैं। अगर मैं घृणा करता हूँ तो मैं वो सारी चीज़ें खोज लूंगा। उन्होंने जात विशेष का नाम लिया, वो काफ़ी है जलाने के लिए रंगभूमि को। तो ये होता है। लेकिन साहित्य का उद्देश्य पढ़िए तो वो उसमें आप कुछ नहीं कर सकते कि नहीं ये उनका मत नहीं था, ये किसी और को कोट किया, उसमें उन्हीं का मत है। तो इसलिए तुलसीदास को मान लीजिए आपको उनका विचार जानना है तो फिर वैराग्य संदीपनी देखनी चाहिए। पतली सी किताब है, उसमें उनके विचार आए हैं। उसमें ये नहीं कहा जा सकता कि ये किसी और को उन्होंने रखा है, वो तो उसमें, इसलिए उसमें अगर आप देखेंगे तो उसमें जाति व्यवस्था के समर्थन में, स्त्री के विरोध में और उत्पादक वर्गों को लेकर के क्या कुछ कहा गया है, ये बहुत साफ साफ दिखाई पड़ जाता है। उनकी जो पोजीशन है वो दिखाई पड़ जाती है। और ये भी मालूम हो जाता है कि जो बाद की परंपरा है जिसको बहुत हद तक हिंदी के बड़े मेधावी आलोचक मुक्तिबोध नहीं समझ पाए थे आ, कि जो निर्गुण परंपरा है वो तुलसी को क्यों अपने में समेटना चाहती है। आप रज्जबली को देखिए, उनकी सरभंगी को देखिए, उसमें तुलसीदास की उपस्थिति क्यों है? रज्जबली तो कबीर के अवतार कहे जाते हैं। ऐसे ही इधर बिहार के दरिया साहब हैं, दरिया साहब के जो दरिया ग्रंथावली, उसमें ज्यों के त्यों तुलसीदास बोल रहे होते हैं, कोई मतलब वो निर्गुण परंपरा के हैं सब। तो तो ये क्या है? अभी राधा स्वामियों के यहाँ जिस तरह से उनकी किताबें छप रही हैं, उन पर किताबें आ रही हैं, वो देखना चाहिए कि बाद में ये बात समझ में आती है कि आ, आ, वो कहना क्या चाहते हैं <clears throat> और वो किस वर्ग के लिए हैं, तुलसीदास किस वर्ग के की बात कर रहे हैं। ये जो मैं कह रहा हूँ उपस्थिति है, अभी हमने अपने महाविद्यालय में एक कार्यक्रम किया, आ, आ, पूर्व आधुनिक काल के पांच बड़े महाकाव्यों को रखा गया कि उस पर देखा जाए कि स्वर्ग को लेकर के इन महाकाव्यकारों की क्या पोजीशन है। तो उसमें सबसे पुराना रामायण, उसके बाद में डिवाइन कॉमेडी, डिवाइन कॉमेडी के साथ साथ में शाहनामा फिरदौसी का, फिर ये तीन हो गया, चौथा तुलसीदास हैं, और पांचवा तुलसीदास से सत्तर साल बाद में पैराडाइज लॉस्ट लिखने वाले जॉन मिल्टन। तो अब जब इनके साथ रख करके देखते हैं, बाकी लोग भी बहुत समादृत हैं, चाहे दांते हों, चाहे मिल्टन हों, चाहे फिरदौसी हों, चाहे वाल्मीकि हों, लेकिन ये एकेडमिक डिस्कशन के विषय हैं, ये विश्वविद्यालयों के लोग हैं, या कोई स्पेसिफिक कहें कि रुचि रखने वाले जो विद्वान हैं उनका मामला बनता है। रोज मतलब आप गोपालगंज में होते हैं, आप बाड़मेर में होते हैं, आप मिथिला के इलाके में घूमते हैं कि आप छत्तीसगढ़ में घूमते हैं, मालूम होता है कि चल रहा है वो, मतलब मानस पाठ चल रहा है। तो ये ऐसी मतलब लाइव ऐसी ऐसी जीवंत उपस्थिति बाकी तो किसी महाकाव्य को तो नहीं मिली है। और वो ऐसा कवि जो स्वर्ग के खिलाफ अभियान चलाए हुए है, पूरा पूरा धर्मयुद्ध है, देवताओं के खिलाफ अभियान चलाए हुए है, पहले पन्ने से आखिरी पन्ने तक हर किताब में देवताओं की जैसी वो की की है, लानत भेज ला, लानतें भेजी हैं, वो सब कोई मिलता नहीं, दिखता नहीं। तो ये एक चीज है जो समझने की है। उन्होंने कहा है कि भाई अगर आपको मेरा लिखा हुआ समझना है तो आपको ध्वनि और वक्रोक्ति, ये दो चीजें आनी चाहिए। हम्म अगर ये नहीं है, ध्वनि अवरेप कभी गुंजाती, अगर ये नहीं मालूम है तो फिर मुश्किल होगी, फिर तो फिर तो आप आ, जिसको कहते हैं ना संपुट दोहराने वाले, वैसे हो जाते हैं। गाते हैं, अच्छा लगता है, और ये भी लगता है कि चलो भाई अगला जन्म हम बना रहे हैं, पुण्य कमा रहे हैं, वो करना पड़ता है। जो बाद का एक समय आया जिसको हम दरबारी कविता का समय कहते हैं, रीतिकाल कहते हैं, श्रृंगार तरह तरह के नाम दिए गए हैं। उसमें एक चीज कही गई कि आगे के कवि रीझी हैं तो कविताई, न तो राधिका कन्हाई सुमिरन को बहानो है। हम्म तो वो है। अब ऐसा नहीं है कि ये नहीं इस बात को जानते इस इस समय के लोग, तुलसीदास या दूसरे लोग जान, जानते हैं, वो भी वो भी किसी बहाने से। उन्होंने लिखा है कि हमारे यहाँ तीन धाराएं बहती हैं, अर्थ की तीन धाराएं हैं, आ, कथा की तीन धाराएं हैं। जो पहली धारा है जो दिखती है बहुत मतलब साफ साफ, वो है भक्ति की धारा, जिसको उन्होंने सुरसरी कहा। त्रिवेणी में तो तीन नदियां हैं ना, तो वो सुरसरी का गंगा, गंगा जो भक्ति की धारा है, ज्यादातर उसमें नहाने के लिए लोग आते हैं। एक डुबकी लगाया या पांच डुबकी लगाया तो वो बताते हैं वहाँ के पंडित लोग कि पहले डुबकी में ये इतना पाप कटेगा, दूसरी में संचित है, प्रारब्ध है, क्रियमाण है, तो जो तरह तरह के पाप हैं वो कटते रहते हैं। तो ये तो एक उन्होंने कहा कि एक तो भक्ति की धारा है सुरसरी, गंगा की धारा, और दूसरा कहा कि ये जो वर्ण व्यवस्था वाला मामला है, आ, कर्म कथा भवनंद रविनंदन वर्णी, ये जो कर्म कथा है कि भाई आपको ये करना है, आपको ये नहीं करना है, कलिवर्ज वाला मामला, माने कि साफ साफ कहें तो जो वर्ण व्यवस्था से संबंधित बातें वो भी हमारे यहाँ पूरी हैं। और वो वो धारा है यमुना की। देखिए कालिंदी अधिकारी तब भी है और आज भी है यमुना की धारा, कि जिसमें वर्ण व्यवस्था संबंधी बातें हैं, वो भी पूरा पहले पन्ने से आखिरी पन्ने तक आपको मिलेगा। विप्रों को पूजना चाहिए भले ही उनमें कोई ज्ञान ना हो, शूद्रों में भले बहुत सारा ज्ञान हो लेकिन तब भी वो पूजनीय नहीं, वगैरह वगैरह।
शाप दे रहा हो, मार रहा हो, तभी वो पूजनीय है, और ये कितना भी शीलवान है तब भी ये निंदनीय है। इस तरह की बातें हैं, पूरी भरी हुई हैं। उन्होंने कहा ये भी एक चलती है, दोनों धाराएं हैं। तीसरी धारा उन्होंने कहा कि मेरी अपनी है और वो है सरस्वती। सरस्वती तो नहीं दिखती है, सरसई ब्रह्म विचार प्रचारा, कि जो सरस्वती है वो मेरे अपने विचार हैं, उनके प्रचार के लिए मैंने ये किताब लिखी है, लेकिन उससे ऊपर मुझे दो आवरण डा, डालने पड़े हैं। आ, मैंने तो रिसर्च किया है पुष्य मार्ग पर, वल्लभाचार्य के ऊपर, वल्लभाचार्य का जो संप्रदाय है, तो वो वेद मार्ग के विरोधी थे, पुष्य मार्गी, और उनका तो बहुत जलवा था एक जमाने में, अभी भी कम नहीं है, लेकिन तब तो बहुत था। रामचंद्र शुक्ल जी ने लिखा है कि उनके यहाँ केसर की चक्कियाँ चलती थी, मतलब इतना इतनी समृद्धि थी राग भोग श्रृंगार की। तो वो लेकिन लेकिन वो वेद मार्ग के विरोधी थे, मर्यादा मार्ग के विरोधी थे, पुष्य मार्गी थे। तो वो एक बार उनके यहाँ यज्ञ हो रहा था, तो वल्लभाचार्य के पुत्र थे विट्ठलनाथ, विट्ठलनाथ के पुत्र थे गोकुलनाथ। गोकुलनाथ ने संभवतः अपने पिताजी से पूछा, विट्ठलनाथ से पूछा कि ये यज्ञ क्यों, जब आप यज्ञ वेद विरोधी हैं तो यज्ञ क्यों करवा रहे हैं? तो कहा कि ये बाढ़ है, खेत न खा लें आकर के वैदिक लोग, क्योंकि उनके पास है मतलब सत्ता है, तो इसलिए यज्ञ करा देंगे तो उनको लगेगा कि हमारे अपने लोग हैं। ये भीतर के जो किताबें होती हैं ना, संप्रदाय के भीतर वाली, उसमें ये भेद खोला गया है। तो कहा इसलिए बाढ़ लगानी पड़ती है, तो बीच बीच में यज्ञ महाराज की जय, वेद महाराज की जय बोलना पड़ता है। तो वो है कि ये दो बाढ़ हैं, भक्ति की एक बाढ़ एक बाढ़ है, वर्ण व्यवस्था का समर्थन वो भी एक बाढ़ है। तो इसलिए इसलिए उन्होंने कहा, ध्वनि की बात की है कि एक अर्थ जो आपके सामने है, एक अर्थ जो प्रतीयमान है, जो उसमें से झलकता है, आपकी एक खास तरह की ट्रेनिंग हुई है तो फिर आप उसको समझेंगे। ध्वन्यालोक के दूसरे उद्योत में शायद वो जो श्लोक बहुत महत्वपूर्ण है ना, कि बातचीत चल रही है, किसी प्रश्नोत्तर है एक श्लोक में कि कस्तंभो कथयामि दयो हतकम, ये वाला कि कैसे हो भाई, तो कहा बताता हूँ, मैं तो अभागा हूँ, भाग्य का मारा हूँ। तो कहा ऐसा क्यों बोल रहे हो? कहा कि ऐसा क्यों ना बोलूं, ये शाखोटक का उसमें जिक्र आता है, शाखोटक की तरह हूँ, कि देखिए मैं सड़क के बिल्कुल ठीक किनारे हूँ और वो वाला जो पेड़ है जो जो यहाँ से बाएं तरफ है, दूर है सड़क से, लेकिन सब लोग उसके नीचे नीचे जाकर के बैठते हैं, छाया लेते हैं, उसका फल खाते हैं, और और दोपहरिया बिताते हैं, और मेरे नीचे कोई बैठता ही नहीं, जबकि मैं बिल्कुल बगल में हूँ सड़क के। तो कहा ये है। तो अब शाखोटक को लेकर के अभिनव गुप्त ने कहा, जो आनंदवर्धन के बड़े प्रामाणिक व्याख्याता हैं, उन्होंने कहा कि ये जो है वो शमशान का जला हुआ वृक्ष है। तो अब ऐसी दुकान से जहाँ से कभी कफन बिका हो, वहां से आप विवाह की शादी साड़ी नहीं खरीदेंगे, ये ऐसा होता है। तो तो माने कि ऐसी जाति जो चाय नहीं बेच सकती, आ, लेकिन उसने चाय की दुकान खोल ली है, बिल्कुल सड़क के किनारे है, और उसके चाय नौ रुपए की है, बगल में सत्रह रुपए की है, थोड़ी दूर जा करके चलना, लेकिन वहाँ लोग चाय पीते हैं। तो ये सब चीजें हैं। ये इसमें श्लोक में ऐसा कुछ नहीं है। श्लोक में तो वो है कि वो जो व्यक्ति है वो बहुत दुखी है और अपने दुख को नहीं, उस वृक्ष के दुख को कह रहा है कि जो सड़क के किनारे का वृक्ष है उसके हमारे हमारे मतलब नीचे कोई आता नहीं, कोई बैठता नहीं, मेरा मेरा जीवन जो है वो लगता है कि निरर्थक है, और जो इतनी दूर जाकर के पेड़ है वहां लोग बैठते हैं, उसके नीचे सुस्ताते हैं, उसका हर तरह से सेवन करते हैं। क्या तो ये ये है कि अगर आपको ध्वनि का मतलब, और उसमें बाद में इस इस श्लोक को सबने लिया, मम्मट ने तो इसका अर्थ खोल दिया, उन्होंने संकेत दे दिया, मम्मट के व्याख्याकारों ने संकेत दे दिया कि ये जो है वो नीच जाति का व्यक्ति है जो अपना दुख कह रहा है। लेकिन लेकिन श्लोक पढ़ेंगे तो मतलब सीधे कुछ नहीं आएगा। आ, इसी तरह से उसमें जो नायिका है अपनी सहेली से कहती है, दूसरा बड़ा चर्चित श्लोक है जो माना जाता है कि व्यंग का बहुत, कि भाई तुमने बहुत अच्छा आ, मतलब तुम नायक से मिलकर के नहीं आई, तुम्हारा तुम्हारा हुलिया बता रहा है। तो अब उसमें जो पढ़ेंगे तो जो जो अर्थ ध्वनित होता है वो कुछ और है, जो शब्द में है वो कुछ और है। यही यही बात इसमें भी है। चार चार लोग, मैंने पूरी किताब मान लीजिए मानस को लें तो चार चार लोग, बहुत जटिल इसका रचना विधान है, चार चार लोग उसी कथा को कह रहे हैं। आ, इन्होंने इस बात को बहुत अच्छे से व्याख्यायित किया। बाणभट्ट ने साढ़े छः सौ चालीस के आसपास जो लिख रहे थे कादम्बरी की कथा और आख्यायिका, यदि पहले भेद हुआ था, ये दो तरह की होती हैं किताबें।
कथा में काल्पनिकता होती है, आख्यायिका में जो वास्तविक में घटना घटी है वो कहानी होती है। तो उन्होंने कहा, ये बार बार कहते हैं ये कथा है, तुलसीदास बोलते हैं कथा है, और ये कथा है तो ये कथा चार लोग कह रहे हैं। कहा मेरे गुरु ने भी मुझसे कथा कही थी और ये कथा शुरू हुई थी शिव से। शिव ने ये कथा अपने मन में रच ली थी, रच महेश निज मानस राखा, अपने मन में रच ली थी ये कथा। और समय आया एक खास समय पर तो उन्होंने पार्वती से कथा बताई। फिर वो कथा उन्होंने कही काकभूषुंड से, देखा कि इसमें पात्रता है तो काकभूषुंड से कही। काकभूषुंड से फिर वो मिला याज्ञवल्क्य को, याज्ञवल्क्य ने फिर वो भरद्वाज से कही। तो ये आ, मैं अपने पाठकों से कह रहा हूँ जो हमको सुन रहे हैं, तुलसीदास कहते हैं, आ, शिव कह रहे हैं पार्वती से, याज्ञवल्क्य कह रहे हैं भारद्वाज से, और काकभूषुंडी कह रहे हैं गरुड़ से। आप देखें, मैं सिर्फ संकेत कर रहा हूं कि जो इसमें रुचि रखते हों, जो काकभूषुंडी गरुड़ का संवाद है तो काकभूषुंडी पर बड़ा गाढ़ा रंग है आ, संत रविदास का, रैदास का। भाषा देखिए दोनों की, आ, तेवर देखिए दोनों का, और जो गरुड़ हैं उनको बनाया है कबीर। ये मैं कयास लगा रहा हूँ, ऐसा कुछ कहीं लिखा नहीं मिलता। जब पढ़ते पढ़ते मुझे लगा कि ये तो बहुत मिलता जुलता मामला है। गरुड़ को अपने अब एक एक जो पुराणकार ने इसको, इस मुद्दे को लिया, ब्रह्म वैवर्त पुराण है या भविष्योत्तर पुराण है, आ, मैं देख नहीं पाया इस बीच में उसको, लेकिन लेकिन इसी इसी दो में से कोई पुराण है जिसमें कबीर और रैदास की का संवाद है, और उस संवाद में आ, कबीर को स्वीकार करना पड़ता है कि रैदास जो है उनसे अधिक ज्ञानी है। ऐसी रुचि क्यों हुई पुराणकार की हम नहीं जानते, लेकिन ऐसी रुचि हुई तो तो ये चार लोग कथा कह रहे हैं। अब किसकी बात कब आ जाएगी हम नहीं जानते, तो इसलिए आ, मतलब बहुत सावधानी से कहीं से कुछ उद्धृत कर रहे हूं तो सावधानी बरतनी चाहिए कि ये इसमें वक्ता कौन है, श्रोता कौन है और प्रसंग क्या है। निर्गुण है कि सगुण है, इसको लेकर के बहुत विवाद हुआ है। उन्होंने तो बहुत विस्तार से लिखा, तुलसीदास ने कहा कि निर्गुण की अपनी सीमाएं हैं, सगुण की अपनी विकट सीमाएं हैं। ना मैं निर्गुण हूं ना सगुण हूं, मैं तो नामवादी हूं। मेरे लिए नाम प्रमुख है। राम हुए हैं नहीं हुए हैं मैं इसमें नहीं उलझता। राम गुणातीत हैं, ब्रह्म है, ये मैं मुझको भी नहीं, मतलब मैं मेरा ये भी पक्ष नहीं है, मेरा पक्ष नाम का है। मंदिर का जो निषेध है वो महत्वपूर्ण है।
आ, मंदिर वाले पक्ष को वो, वो महत्व देते नहीं हैं। और इन दिनों तो दिया जलाने का भी चल रहा है, दस लाख, फिर बारह लाख, फिर अठारह लाख, फिर इस बार बाईस या तेईस लाख हो गई दिया। तो तुलसीदास ने कहा है कि ये जो दिया का मामला है ये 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 तो म, म, एक पाखंड है। कहा अगर आपको रोशनी करनी ही है तो उन्होंने कहा कि मंदिर मत बनवाइए, राम का नाम अपनी जीभ पर रख लीजिए। जीभ जो है वो बाहर भी है, आती है और भीतर भी रहती है, और जब उसमें जो रोशनी होगी वो रोशनी सचमुच आपको आपको आलोकित करेगी। दिया जलाने से तो कुछ फायदा है नहीं। राम नाम मन दीप धरु जीह देहरी द्वार, तुलसी भीतर बाहिरो जो चाहे सिउजियार। अगर आपको सचमुच रोशनी चाहिए तो, बाकी अंधेरा चाहिए तो आप कितना भी जलाएं कोई फर्क नहीं पड़ता। वो वो उनका पक्ष है। इसीलिए आप देखें जो जिसमें मैं इस चीज को बार बार इन दिनों कह रहा हूं जहां भी मौका मिलता है मुझे, कि जिसको जिसको सोशल हार्मनी कहते हैं, सद्भाव कहते हैं, सामाजिक सद्भाव कहते हैं, ये अपने आप चीज नहीं आती, बहुत प्रयत्न करना पड़ता है। छह सौ साल लगे हैं इसमें, निवेश हुआ है, बहुत साफ साफ निवेश हुआ है, इस देश की परम मेधा लगी है। कबीर दास हों, रैदास हों, दादू हों, ये बड़े बुद्धिजीवी हैं। संत का मतलब ही होता है कि जो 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 ऑर्गेनिक इंटेलेक्चुअल है। अगर मान लीजिए मैं इस ग्रामशियन टर्म का इस्तेमाल करूँ तो ये जो बिल्कुल बिल्कुल मतलब समाज से जुड़े, इन्होंने बहुत समय लगाया है तब जा कर के दोनों भाई हाथ पग, दोनों भाई कान, दोनों भाई नयन हैं, हिंदू मुसलमान, ये बात है। जब भारत भारती लिख रहे हैं मैथिली शरण गुप्त, तो छब्बीस साल के हैं, लेकिन लेकिन इस बात को जानते हैं कि जो हमको मिला है विरासत में वो बहुत मूल्यवान है और उसको बचा करके रखना है, उसको बना करके रखना है, रोज उसके लिए काम करना है, ये भी बात है कहा। और इसमें इसमें कवियों की भूमिका मुख्य होती है। तब तक उस तरह से गद्य है नहीं और वो घर घर का मामला है नहीं, है तो कविता ही। तो लिखा है भारत भारती में कि आ, है अंध सा अंतर जगत कविरूप सविता के बिना, सद्भाव जीवित रह नहीं सकते सुकविता के बिना। अगर अच्छी कविता ना हो तो सद्भाव समाज में नहीं रहेगा। सहिष्णुता जो है ये खराब शब्द है, ये ये मतलब स्वीकार करने वाला कवियों के लिए नहीं, कवियों का शब्द नहीं है, कवियों के लिए सद्भाव, सच्चे भाव से, अच्छे भाव से आप साथ रहें, हम आपको सहन कर रहे हैं, ये सहिष्णुता है। तो ये तो ये तो कोई काम स्थिति नहीं। तो सद्भाव अगर रखना है तो फिर क्या कहते हैं, आ, कबीरदास कि भाई जो आपका पड़ोसी बन गया है, तो पड़ोसी बन गया है, है पड़ोसी, तो उसके साथ लड़ाई करेंगे तो उसका भी जीना हराम रहेगा, आपका भी जीना हराम रहेगा। हाँ? पड़ोसी सुरूसणा तिल तिल सुख की हानि, पंडित भय सरावगी पानी पीवे छान। पड़ोसी से आपने बैर भाव ठान रखा है तो तिल तिल सुख की हानि, मतलब पल पल जो है आप संतप्त रहेंगे। कहा उदाहरण देखिए, बनारस का उदाहरण लिया उन्होंने कि एक जैन परिवार था, उसके बगल में एक बस गया पंडित परिवार। पंडित लोग बदलते नहीं हैं, ऐसा कबीरदास मानते हैं, और लोग बदल जाएं लेकिन जड़ता ज्यादा होती है। तो कहा लेकिन पंडित भी बदल जाता है, पंडित भय सरावगी, वो भी श्रावकाचारी हो जाता है और भी पानी छान करके पीने लगता है, शाम होने से पहले खाना खा लेगा और चींटे और मच्छर उनके उनकी हानि ना हो, ये ऐसा करने लगता है। तो ये, ये असर पड़ता है पड़ोसी के, मतलब तब तब आप सद्भाव के साथ रहेंगे, नहीं तो लाठी उठाए रखेंगे। आ, वो जो थे हेमचंद्राचार्य, बहुत बड़े आचार्य थे, बहुत बड़े आचार्य थे, और उनका जीवन जो है वो देखना, जिस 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 राजा के यहाँ थे वो शैव मतानुयायी थे, ये जैन मतानुयायी थे, जैन धर्म के बड़े आचार्य थे। उन्होंने कहा कि क्या मैं बदल लूं अपना धर्म? उन्होंने कहा ना ना ना, आप जो हैं वहीं रहिए, मैं जो हूं वहीं रहूंगा, धर्म बदलने से कुछ नहीं होना है। तो तो ये ये है। तो कवियों का जो योगदान है सद्भाव की स्थापना में, उसको ध्यान में रखना चाहिए। पानी पीवे छान, हम्म तो ये ये, ये चीज है। अब इसीलिए वो कहते हैं तुलसीदास, तुलसीदास के यहाँ अकेले कवि हैं जिनके यहाँ भारत की चिंता है, बाकी भारत शब्द तो किसी आता नहीं है हम इस समय के कवियों के यहाँ। उन्होंने कहा कि भारत जो है वो स्वर्ग है, लेकिन स्वर्ग तब तक है जब तक यह जमीन जो है वो ठीक ठीक रहे। जमीन में आप जैसा बोते हैं वैसा काटते हैं। मान लीजिए आपने जहर बो दिया तो आपको थोड़ा अनाज मिलेगा, जहर ही मिलेगा ना। लिखा है भले भारत भूमि भलो कुल जन्म, समाज शरीर भलो लहिकै, करखा तजकै परुखा बरखा, हिम आतप घाम सदा सहिकै। जो किसकी पंक्ति है, रामनाथ त्रिपाठी की है ना, आ, कि विषुवत रेखा का जो वासी जीता है नित हाँफ हाँफ कर, रखता है अनुराग अलौकिक वह भी अपनी मातृभूमि पर। तो कहा कि इसके लिए आपको रोज प्रयास करना हो, ये ये इसमें इसमें जहर न बोया जाए, इसके लिए आपको सन्नद्ध रहना है, सावधान रहना है और रोज सावधान रहना है। और और मतलब वो है ना, करखा तज के टकराव ना होने पाए, कंफ्लिक्ट ना होने पाए, तो इसके लिए परुखा बरखा, बहुत कठिन बरसात होगी, जो आ, आ, कहें कि झेला हमारे यहाँ बॉर्डर पर बैठे हुए लोगों ने, बहुत कठिन बरसात होगी, बहुत कठिन सर्दी पड़ेगी, बहुत कठिन कहें कि असहनीय गर्मी होगी, लेकिन सब में आपको डटे रहना है अगर सद्भाव बनाए रखना है तो। आ, फिर कहते हैं जो भजे भगवान सयान सोई, तुलसी दृढ़ चातक ज्यों गहिकै, न तु और सबे विष बीज बये, हर हाटक काम दुहा नहीं कै। अगर ऐसा नहीं होता है तो इस धरती में जो लोग लगे हैं वो विष का बीज बो देंगे, और लेकिन लेकिन विष का बीज ऐसे नहीं बोएंगे, उनका जो हल बैल होगा वो, वो सबसे बेशकीमती होगा, सबसे आकर्षक होगा। आ, आ, काम दुहा, काम धेनु के जो संतानें होंगी बैल के रूप में, और हर हाटक जो हल है ना वो हाटक का सोने का होगा। भाषा बड़ी अच्छी होगी, माने आप देखें तो तो भाषा और तेवर और जो भंगिमा है, जो पहनावा है, वो लगेगा कि भाई ये तो बिल्कुल पहुंचे हुए सिद्ध हैं, फकीर हैं, लेकिन लेकिन कर क्या रहे हैं। उन्होंने कहा इसलिए आप जो इस पर मत जाइए कि आ, म, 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 लिखा है कि कई बार हम जो है वो म, म, चूक जाते हैं किसी का वेश देख करके, हाँ, लेकिन आ, ऐसे लोग आ, तुलसी देख सुबेश भूल ही मूढ़ न चतुर नर। अच्छा वेश देख करके कि भाई उसने तो ऐसा योगी का वस्त्र धारण किया हुआ है, तो हमको लगता है कि बहुत मतलब इस पर भरोसा करना चाहिए। उन्होंने कहा नहीं, हर हाटक काम दुहा, भाई सोने का हल होगा, आ, हीरे की फाल लगी होगी, आ, उसमें आ, मुठिया बिल्कुल से उसमें जवाहरात मढ़े हुए होंगे, आ, आगे जो बैल होंगे क्या सुंदर, लेकिन जो बीज डाला जा रहा है मुख्य चीज वह है, बीज कैसा। इसलिए इसलिए अगर आपको लगता है कि ये भारत भूमि वैसा वैसी बनी रहे तो आपको सावधान रहना है, ये उनका पक्ष है। इसलिए जब माने उनके यहाँ आप खलनायक की तलाश कीजिए कि जो जिनसे तुलसीदास की लड़ाई है, जिनसे तुलसीदास सावधान रहने के लिए कह रहे हैं, तो फिर बात खुलती है। तब लगता है कि नहीं, वो उन्होंने जो कहा था ध्वनि और एप कवित गुण जाति, कि ये ध्वनि और वक्रोक्ति ये दो चीजें ऐसी हैं जो ध्यान में रखने लायक हैं, तो आ, तो ही आ, कहें कि आ, वो वो अर्थ चमकता है कि आ, लिखा उन्होंने, तुलसीदास ने, कि अयोध्या है, अयोध्या अयोध्या का दुश्मन कौन है? राम का दुश्मन वगैरह वो सब बात छोड़ दीजिए। उन्होंने कहा कि अयोध्या का दुश्मन कौन है, और अगर आपने ये समझ लिया तो आपको इस कथा की कुंजी मिल जाएगी। वाल्मीकि से यहीं पर उनका अंतर हो जाता है तुलसीदास का। वाल्मीकि के यहाँ है ये, मतलब ये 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 वो राजनीति के कवि नहीं है, ये राजनीति वाले कवि हैं तुलसीदास, और राजनीति समझते हैं, उसमें बैठे हुए हैं। टैक्सेशन को लेकर के इतनी बातें हैं, लगान कब लगाया जाए, कैसे लगाया जाए, कैसे वसूला जाए, कितना वसूला जाए, सब चीजों पर। तो वो एक है, किसानों को कैसे अलग किया जाता है, आ, कैसे उनको लूटा जाता है, ये सब चीजें उनके यहाँ है। मजदूरों की मजदूरी क्यों नहीं दी जाती, आ, केवट कहता है कि मुझे तो मजदूरी मिलती नहीं है, आज आज आपने दे दिया तो बहुत पूरा हो गया। तो मजदूरी का सवाल भी बार बार आते हैं, ला, लाते हैं। तो ये एक चीज है जो ध्यान में रखनी चाहिए। ये कहते हैं कि आ, कि राम लौट करके आए हैं अयोध्या, और अयोध्या बहुत प्रसन्न है, सभी लोग बड़े आनंदित हैं, लेकिन उनका आनंद जो है वो तिन्ह ही सुहाय न अवध बधावा। अयोध्या में उनको ये जो मंगल गान है अच्छा नहीं लगता। तो उनको ये कौन है, रावण है क्या, राक्षस है क्या? नहीं, जिन्होंने पढ़ा है वो जानते हैं कि किसके लिए कह रहे हैं। देव सत्ता है, देवता नहीं चाहते कि अयोध्या में खुशहाली रहे। एक हफ्ते का कर्फ्यू लगा, फिर एक महीने का लगा, फिर तीन महीने का लगा, फिर कमर टूट गई और और, और तहस नहस हो गया। मतलब जिनके यहाँ हर साल जो है एक बार पुताई हो जाती थी, सौध उसी को कहते हैं ना जिसकी पुताई हो जाए, ऐसे ऐसा, ऐसा भवन चूने से पुताई हो जाए तो सौध है वो, नहीं तो सौध नहीं है। हाँ, सुधा मतलब चूना। हम्म तो तो ऐसा भवन जो जिसके चुना, तो अब वो सौध नहीं रह जाएगा, वो मतलब जाकर के देखिए बेनूर सा दिखाई पड़ता है। तो अब वो है, उन्होंने लिखा, लिखा है कि तिन्हें सुहाय न अवध बधावा, चोर ही चांदनी रात न भावा। जैसे चोरों को चांदनी रात अच्छी नहीं लगती है, चोर हैं, लूट ले जाते हैं। आ, और इस, इससे पहले कह चुके थे इस बात को वो आ, जो उनको कहना था। अब मतलब चोरों की पहचान उन्होंने कराई। अभी मैं पढ़ रहा था एक एक आई है बायोग्राफी इनकी आ, प्रसाद की, अवसाद का आनंद। तो मैं बड़ा कवि है हमारे, आप जो शंकर प्रसाद जो हैं वो बड़े कवि हैं, महाकवि हैं। महाकाव्य लिखेंगे तभी महाकवि कहे जाते हैं। ऐसे तो महान कवि हो सकते हैं लेकिन महाकवि नहीं हो सकते। तो महान कवि बहुत हैं जो बिना बिना महाकाव्य, लेकिन महाकाव्य लिखना होता है तभी आप महाकवि, महाकाव्य लिखने के पर ही महाकवि होते हैं। तो तो महाकवि हैं प्रसाद। तो तो उनके यहाँ उनके यहाँ जो देव सत्ता है, माने कि इस बात को कहा था एक तुलसी विरोधी खेमे के विचारक थे और बड़े विचारक थे, बड़े कथाकार हैं हिंदी के, भारतीय उपन्यासों में बड़ा नाम है यशपाल। तो यशपाल ने कहा था आ, कि कि तुलसीदास के बाद में भारत का कोई ऐसा कवि नहीं हुआ है जिस पर उनका असर ना पड़ा हो, अगर वो बड़ा कवि है तो। और उन्होंने उदाहरण दिया है रविन्द्रनाथ टैगोर का, गीतांजलि का उदाहरण दिया है कि मैं ये नहीं कहता हूं कि रविन्द्रनाथ टैगोर ने कोई साहित्यिक चोरी की, साहित्यिक चोरी का मैं आरोप लगा ही नहीं सकता, क्यों लगाऊंगा, इतने बड़े कवि हैं। लेकिन लेकिन अब आप देख लीजिए तो दो लाइन दे दी गीतांजलि से, फिर नीचे दो लाइन लिख दी विनय पत्रिका से, फिर कहा लेकिन मैं मैं कोई चोरी का आरोप नहीं लगा रहा हूँ, फिर दो लाइन दे दी, और फिर उस फिर कहा कि उन्होंने खुद ही लिखा है कि मैंने तुलसीदास से बहुत कुछ लिया है, उनको आत्मसात किया है। जब वो खुद ही कह रहे हैं मैंने आत्मसात किया तुलसीदास को, तो चोरी का आरोप कैसे लगा सकते हैं। तो वो उन्होंने एक बात कही थी। तो ये जो कामायनी में जो देवसत्ता है, जिसके प्रतिनिधि के रूप में मनु है, तो वो कहते हैं सुख केवल सुख का वह संचय, पूंजीभूत हुआ इतना, छाया पथ में क्या है आ, म, तुषार सा कुछ करके होता है कि सुख का संचय यही देव सत्ता है, बाकी सबको कंगाल कर दो, सारा अपना हड़प लो, सारा अपना हड़प लो। ये दे, देव सत्ता की ऐस, ऐसी पहचान इनके यहाँ है। उन्होंने कहा देव सत्ता की पहचान के लिए चार चीजें होती हैं। आ, इसके बाद मैं आऊंगा, अभी तो ये सिर्फ भूमिका चल रही थी, लेकिन <laughs> अब वही है ये, अब आप बोलेंगे तुलसीदास पर तो ये वाला हिस्सा बड़ा हो जाएगा। हम्म <laughs> हाँ हाँ, नहीं नहीं, मैं सावधान कर दूं, मुझे ये बात नहीं कहनी थी, लेकिन प्रसंग ऐसा आ गया, मैं इसको कंक्लूड कर रहा हूं। तो उन क्योंकि इसके बगैर फिर वहां तक जा, जाना मतलब वो है कि आ, बात बनती नहीं है।
और फिर वही है कि एक एक ऐसे कवि को जिसमें इतने लोगों ने अपना समय लगाया है समझाने में, समझने में, तो उसमें थोड़ा सा हमको भी ये बताना चाहिए कि भाई मैं कैसे समझता हूँ, तो फिर अगली बात फिर थोड़ा और समझ में आएगी कि भाई मेरी पोजीशन यह है, नहीं बहुत खतरे हैं। आने से पहले भी किसी ने मुझसे कहा कि इस पर तो बड़े खतरे हैं, आप मैं तो मैं, भाई मैं तो मैंने तो कुछ लिखा नहीं तुलसीदास पर, मेरा विषय भी नहीं है। लेकिन जब राजीव जी ने मुझसे पूछा तो मुझे थोड़ा ताज्जुब भी हुआ कि आपको किसने मतलब नाम दिया होगा, रविकान्त जी ने दिया, किसने दिया मैं नहीं जानता हूँ। तो मैंने एक ऐसा व्यक्ति जो दलित साहित्य पर लिखता पढ़ता, मेरा एक्टिविज्म एक्टिविज्म का मामला है, वो सिर्फ लिखने पढ़ने का मामला नहीं है, घूम घूम कर एक्टिविज्म करता हूँ, और और फिर इस पर आकर के बोलना, तो ये तो भाई बड़ा खतरा है, ये मामूली खतरा नहीं है। मैंने परसों भी मैं देख रहा था किसी का ट्वीट आया हुआ था कि तुलसीदास जो हैं वो मुसलमानों के कवि थे, मुसलमानों के का पक्ष लेते थे, और हमारा जो है उसमें ओ बी सी था, हमारा जो हमारे विरोधी थे। तो ये तो रोज रोज का मामला होता है, ये रोज एक वो होती है, एक बंधान बांधा जाता है और फिर उसके बाद में लड़ाई शुरू होती है, इधर से आते हैं उधर से आते हैं। पुनः कहूंगा कि समझना है तो फिर वो उनके जरिए जैसा बता रहे हैं कि भाई हमारे भी, मैंने प्रचार के लिए लिखा है, ये बहुत खास बात है, मैंने प्रचार के लिए लिखा है, लेकिन प्रचार जो है भाई मेघदूत में वो संदेश का भी है ना, तो कितना संदेश है उसमें, मैं एक सौ सोलह या सत्रह उसमें मंदाक्रांता जो छंद है, तो उसमें उसमें तो जो जो श्रेष्ठ काव्य होता है उसमें जो प्रचार की सामग्री होती है वो दिखती नहीं। जैसे अच्छे विज्ञापन में वो दिखेगा नहीं कि कहना क्या है, लेकिन बात कन्वे हो जाएगी। वही स्थिति यहाँ पर भी है। और इसको अगर आपको जानना है तो एक बार देख लीजिए जूठन, ओम प्रकाश वाल्मीकि की आत्मकथा है, उसमें है मानस का प्रसंग है, उसे एक है, ठीक है, चमनलाल त्यागी का एक मामला। अगर आपको देखना है तो मुर्दहिया देख लीजिए, वो भी आत्मकथा है। कर्मनाशा की हार देख लीजिए, वो एक मार्क्सवादी कथाकार की आ, की कहानी है, बहुत चर्चित कहानी है। वो वो मतलब क्रिएटिव लिटरेचर में जाइए तो वो लोग समझते हैं। आ, उनके यहाँ उनके यहाँ तो एक अलग तरह की रीडिंग मिलती है, लेकिन इसमें विमर्शों में आएंगे तो अलग तरह की रीडिंग मिलेगी। तो मैं जो कह रहा था कि देव सत्ता की जो पहचान कराई है, मैं और उसको मतलब इसको आगे नहीं लूंगा, वो वो बहुत काम की है। उन्होंने कहा देव सत्ता की पहचान के लिए अब देखें कि ये जो व्यवस्था है देवसत्ता, ये इतनी लंबी क्यों चलती रहती है, क्यों चलती रहती है। आपको लगता है कि आपने परास्त कर दिया, मालूम होता है, फिर निकल आई, फिर निकल आई।
तो कहा ये जो है वो आ, म, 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 चार तरीके से काम करती है, इसके चार कंपोनेंट हैं। आ, और पूरा जिसका उनका जो आत्मा है इनके इस इस महाकाव्य की, तुलसीदास के आ, मानस की, वो अयोध्या कांड है। तो अयोध्या कांड का पहला पन्ना से लेकर सबसे बड़ा, सबसे मतलब समृद्ध यही माना जाता है और प्रामाणिक भी है। आ, बाकी में कुछ जोड़ घटाव हुआ है उत्तरकांड और बालकांड में, उसमें नहीं माना जाता। तो आ, उसमें लिखा है कि ये जो देवता हैं ये अव्वल दर्जे के स्वार्थी होते हैं, मन के बहुत मलिन होते हैं। मन शब्द पर बहुत वो है, मन की मलिनता बहुत बार बार कही है। मनमुखी होते हैं, कुछ गुरुमुखी होते हैं। तो गुरुमुखी लोगों पर भरोसा करना चाहिए, जो मनमुखी होते हैं उन पर भरोसा नहीं करना चाहिए। आ, म, म, आ, लिखा है कि सुर स्वार्थी मलिन मन, कीन्ह कुमंत्र कुठाट, रचि प्रपंच माया प्रबल, भय भ्रम अरति उचाट। ये चार तरीके से काम करते हैं। भय, पहले तो डराते हैं, डर फैलाते हैं। लिखा है बिल्कुल शुरू के पन्ने में, ये तो अयोध्या कांड का है कि इंद्र की सत्ता क्यों चलती रहती है। हाँ, इसलिए कि वो प्रजा को डरा करके रखेगा, युद्ध का माहौल हमेशा बना करके रखे। युद्ध नहीं होगा लेकिन युद्ध का माहौल जरूर होगा। हाँ, नंबर एक। और नंबर दो, नशे का माहौल होगा। अब वो नशा धर्म का हो, वो नशा सचमुच शराब का हो। जब पांच हजार थे तब लॉकडाउन है, और जब पांच लाख हैं तो शराब की दुकानें खुल गई, लंबी लंबी लाइन लग जाती है। तो कहा शराब का नशा। दो चीजें हैं जो इंद्र को बचा करके रखती हैं। बहुरी सक्रसम विनमोह ते ही संतत सुरानीक हित जे। तो सुरा और अनीक, ये दो चीजें हैं जो उसकी सत्ता बनाकर रखती हैं। तो इसमें कहा भ्रम, भय, पहले तो है डरा करके रखना, और जो डर से बाहर निकलें उनको भ्रमित कर देना, ये नहीं होगा, ये होगा, वो नहीं होगा, वो होगा, वो नहीं होगा, वो होगा। सुबह एक नियम है, दोपहर को दूसरा नियम है, शाम को तीसरा नियम है, रात में कहा कि नहीं आगे सोचेंगे कौन सा नियम लगाएं। अब उसमें तो आप भ्रमित तो रहेंगे, पता नहीं, लेकिन हाँ हुआ है। तो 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 ये है कि भ्रम फैलाना। फिर तीसरा है अरति, नफरत फैलाना। रति का मतलब होता है प्रेम, और अरति आप आप लड़ा दीजिए आपस में तो भैया हम सुरक्षित हैं, उसके बाद में डिवाइड के बाद में ही रूल कर कर सकते हैं। तो भय, भ्रम, अरति, और चौथा है उचाट। उचाट फैला दीजिए। लोग कहने लगे कि कुछ भी कर लीजिए, इसका कुछ कहें बिगड़ेगा नहीं, आएगा तो यही, रहेगा तो यही, रहेगी सत्ता इसी की। हाँ बिल्कुल उचाट। हाँ, तो ये कहा कि इस तरह से इस तरह से इस सत्ता जो है वो कायम रहती है। और वो बात जो है बात के कवियों ने अपने अपने ढंग से ग्रहण की। अब समझिए कि जो निर्गुण मत में गए हैं वो अलग तरह का विषय है। एक हाथरस में आ गए थे, पेशवाओं के वो उससे जुड़े हुए थे, वहाँ से उनका विरोध था और वो चले आए थे इधर अलीगढ़ हाथरस के पास। तुलसी तुलसीदास नाम था उनका, क्या नाम, तुलसी, हाँ तुलसी साहब, हाँ तुलसी बोलते थे और साहब लगा दिया क्योंकि निर्गुण मत वाले थे। तो उन्होंने कहा कि मैं ही था तुलसीदास, हाँ, लेकिन उस समय बाकी लोगों को जो अपर क्लास है, अपर कास्ट है, उनको जोड़ना था, तो इसलिए फिर मैंने सगुण भक्ति वाले ग्रंथ लिखे। अब अब मुझे लगा कि सीधे आना चाहिए, तो अब मैं घट रामायण लिखने आया। रामचरितमानस के बाद में रामचरितमानस तो आकर्षण के लिए था, कोई मदारी आता है तो पहले बजाता है डमरू, लोग इकट्ठे होते हैं तब देखना दिखाना शुरू करता खेला। तो कहा डमरू बजाने तब आया था, अब आया हूँ असली बात कहने के लिए, तो घट रामायण देख लीजिए। तो वो इस तरह से जो है वो इस परंपरा का विकास होता है। वो बहुत मतलब यह ऐसी कथा है जिसमें जाएंगे तो फिर लंबा हो जाता है। ये है कि जो चीज वाल्मीकि को नहीं सूझी थी वो यह कि जो तबाही आई अयोध्या में, तो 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 वाल्मीकि और उनकी परंपरा के तमाम जो अनगिनत कवि हैं, अनगिनत प्रबंधकार हैं, तो उन्होंने कहा कि ये घरेलू मामला था। इन्होंने कहा तुलसीदास ने कि ना, ये देव सत्ता का मामला था। देव सत्ता को लगा कि ऐसे तो बात नहीं बनेगी, अयोध्या में तो कुछ उठा पटक करवानी है। तो उन्होंने जो खेल किया वो भाषा के जरिए खेल किया। भाषा उनके पास सबसे बड़ा मजबूत हथियार है देवसत्ता के पास, और वो भाषा से सारा सारा खेल जो है भाषा के जरिए होता है। और फिर वो सरस्वती का पांव पकड़ लिया, नहीं छोड़ेंगे। सरस्वती से कहा कि तुम जाकर के किसी का दिमाग खराब करो, ऐसी भाषा दो। तो वो उसने देखा मंथरा से, मंथरा से कहा, मंथरा ने फिर देखा कि ये सॉफ्ट टारगेट कैकेयी ही है क्योंकि उसी की दासी, तो उसका ये ये बनता है। ये नई चीज है रामकथा में, इससे पहले ये बात नहीं थी कि असली खेल देवसत्ता का है। देवसत्ता को नहीं, मतलब ये सहन नहीं है कि इस धरती पर अयोध्या है जो सुख से रह रही है, सुख से कैसे रह सकता है, सुख से नहीं रहना चाहिए किसी को। ये तो चूंकि इसमें स्त्री प्रसंग है पूरा, माने कि पुरुष जो है वो ऐसा खेल रचते हैं। अयोध्या कांड में है कि गरे गलान कुटिल कैकेयी काहि कहे के दूषण देई।
कि जो कुटिल थी कैकेयी अब ग्लान से गल रही है, लेकिन उसको समझ में नहीं आ रहा है ये सब हुआ कैसे, किया किसने, मैं तो ऐसी थी नहीं, मैं कैसे उसमें बह गई, तो ये खेल किसका है, ये उसके समझ में नहीं आ रहा है। तुलसीदास कहते हैं ये मुझे मालूम है कि खेल किसका है और मैं अपने पाठकों को बताना बताना चाहता हूँ, लेकिन पाठकों को फिर ध्वनि और वक्रोक्ति का अध्ययन करना पड़ेगा, ऐसे तो आएगा नहीं। तो ये है कि कैकेयी को खुद नहीं मालूम है जो इसकी सूत्रधार है, मतलब शादी करके चारों बच्चे आ गए हैं, प्रेम भी बहुत है आपस में, और फिर जो है वो दशरथ का की मौत होती है और सब जा करके सब बिखर जाता है, सब बिखर गया। तो उन्होंने कहा ये ये जो है ये उसको नहीं मालूम है, ये और ये कवियों को भी नहीं मालूम है। लिखा कि मेरे गुरु ने मुझे बार बार कहा कि रामकथा ये है, रामकथा ये है, लेकिन मैंने कहा नहीं, रामकथा ये नहीं है, मैं जो समझता हूँ वो है, ऐसा लिखा है। तदप कही गुरु बारह ही बारह, समुझ परी कछु मत अनु, अनुसारा। मैंने अपने अपने दिमाग से किया है, ठीक है, ये ये वाल्मीकि की कथा नहीं है, उन्होंने एक पुल बना दिया है। अति अगाध बर सरित जो जो सेतु कराहि, चढ़ पिपील कही परम लघु बिनु श्रम पार ही जाए। हम मैं तो चींटी हूँ, इन कहें कि व्यास और वाल्मीकि ने रास्ता बना दिया था तो मैं उसके तरफ से जा रहा हूँ, लेकिन कथा उनकी नहीं है, कथा मेरी अपनी है। ये आ, जो जहाँ से मैं उस मैं सद्भाव वाली बात खत्म करना चाहता हूँ, फिर अपने विषय पर आऊँगा, आ, वो ये कि आ, अंतिम में जा करके उत्तरकांड में एक प्रसंग आता है, और प्रसंग यह है कि गरुण ये काकभूषण कहते हैं कि एक बार आ, मैं चला गया था उनके मुंह में आ, राम के, बालक राम के, और देखा जा करके कि जितने भुवन हैं, चौदह भुवन माने जाते हैं, तो चौदहों भुवन में सब, मतलब आज की भाषा में कहें तो हर देश में हर जगह पर अयोध्या है, अपनी अपनी अयोध्या है, हर जगह के अपने अपने राम हैं, हर जगह के अपने अपने सरजू है, हर जगह के अपने अपने दशरथ और कौशल्या हैं। जितने भी कहें कि माने गए हैं कि ये ईश्वर के अवतार हैं, वो सब वही राम हैं। काबा फिर काशी भया, राम ही भया रहीम, मोट चून मैदा भया, बैठ कबीरा जी। कि जो भी जहां पर भी काबा है, जहां पर भी, वो सब राम वाला है। सीए राम में सब जग जानी। अगर आप इसके साथ कनेक्ट कर पाएंगे तो अर्थ समझ लेंगे, और तब देखेंगे कि ये बाद के कबीर पंथियों को इतना इतना क्यों मतलब लगता है जरूरी कि वो मतलब इनको इनको आत्मसात करें तुलसीदास को। ये कोई ये कोई रणनीति का हिस्सा नहीं है, समझने का मामला है कि जो वो बात कह रहे हैं काबा फिर काशी भैया, वो ये बात मतलब इसको इसको किस किस परिणत पर ले जा रहे हैं आप समझ में न पाएं और आपको लग जाए कि नहीं आ, ये तो आ, मतलब जहाँ पर भी वो वो ईसा मसीह हैं तो वो म, म, कहें कि पैगंबर मोहम्मद हैं, ये जो जो भी हैं, जो उनको भी माना जाता है, वो सब अलग अलग। राम अनंत अनंत गुण, एक वाले से दिक्कत है तुलसीदास को, एक कोई नहीं, राम एक नहीं है, अनंत है। राम अनंत अनंत गुण अमित कथा विस्तार, कथा का कोई और छोड़ नहीं है। सुनि आचरज न मानी है, इसको सुन करके आश्चर्य नहीं मानेंगे अगर उनका दिमाग सही होगा, उनका उनका उनके उनकी बुद्धि में निर्मलता होगी। सुनि आचरज न मानी है जिनके विमल विचार। अगर विचार अगर विचार दूषित हैं, अगर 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 अंदर कुछ खुराफात चल रही है, तब आप एक पर जोड़ देंगे जी बिल्कुल यहीं पर यहीं पर, आ, अब नहीं तो अनंत वाले बात पर जाएंगे। तुलसी एक बार तुलसीदास लिखाते हैं, एक बार इन्होंने कहा कि हम गिनते हैं आ, शंकर ने कि कितनी राम कथाएं हैं, तो गिना सात करोड़। गिनने के बाद में कहा ना नहीं नहीं गिन पाएंगे सात करोड़। हाँ, तो नाना भांति राम अवतारा, रामायण सत कोटि अपारा। सात सौ करोड़ भी हो सकता है, सात करोड़ भी हो सकता है, बाद में अपार जोड़ दिया कि ना गिनना नहीं चाहिए कितनी कथाएं हैं, जितने लोग उतनी कथा, उससे ज्यादा कथाएं। ये अब जो स्त्री प्रश्न को लेकर तुलसीदास का मामला है, स्वाधीनता वाला जो ऐसा है स्वाधीनता का कि वो जब तब उसका जो अर्थ रहा होगा वो आज अर्थ नहीं है। आज के अर्थ के अनुसार स्वाधीनता देखेंगे, स्त्री स्वाधीनता का सवाल देखेंगे तो फिर कुछ हाथ नहीं आएगा। इसलिए उसी समय के मामले में जो स्वाधीनता का है सवाल उठता है वो देखना चाहिए। नरपत नाल है, उनसे पहले हुए हैं, दो सौ तीन सौ साल पहले हुए हैं। उन्होंने लिखा है, उनकी जो राजमती उनकी नायिका है, वो कहती है कि मुझे स्त्री का जन्म क्यों मिला, आ, मैं इससे अच्छा मैं कोयल हो गई होती, जहाँ चाहती उस जंगल में चली जाती। ये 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 चीज है। इसी इसी भाव की चीजें आपको मिलेंगी आ, इनके यहाँ, जायसी के यहाँ मिलेंगी। जीव बा, बाउर भा फिरे भमीरी, मतलब कहाँ उड़कर जाऊंगी, जैसे घरेलू मक्खी होती घूम करके वहीं रह जाती, तो मतलब मेरा लिए सब सब बंद पड़ा हुआ है। तो स्वाधीनता का सवाल यह है, मैं कह रहा हूँ सत्तर साल बाद में जो मिल्टन ने एक अभियान चलाया, जॉन मिल्टन ने, कंपैटिबिलिटी का, कि भाई अनुकूल इनको पति पत्नी को एक दूसरे के बराबर का होना चाहिए। बेमेल विवाह से वो परेशान थे, यद्यपि वो उनका ही चयन था, कोई वो थोपा नहीं गया था। पिताजी उनके कर्ज देते थे और बेटा वसूलता था, तो ऐसा ही कोई परिवार था जो कर्ज दे रखा था, वसूलने के लिए इनको भेज दिया, कर्ज चुकाने की उसको क्षमता नहीं थी, तो मिल्टन को अपनी बेटी ब्याह दी। तो अब वो बाद में लगा कि नहीं मेरे योग्य नहीं है, लेकिन आ, म, म, चर्च का ऐसा, ईसाइयत का ऐसा कि कि आप डाइवोर्स कर नहीं सकते। तो अब डाइवोर्स के लिए आंदोलन चलाया, तो अब चलाया कंपेटिबिलिटी का मामला कि भाई अनुकूल बेमेल विवाह नहीं चलेगा। तो ये है पार्लियामेंटेर पार्लियामेंटेरियन थे और गए और हर एक को वो अपनी पुस्तिका दी कि माहौल बने और जो है वो चर्च बदले, ये कहें कि पार्लियामेंट वाले भी बदलें, और ऐसा कोई नियम आए जिसमें अलग होने की सुविधा हो, जिसमें अनुकूलता देखी जाए कि जो जो साथी हैं एक दूसरे के जीवन साथी, वो उनकी उनकी रुचियां, उनका ज्ञान, उनका बोध वो मिलता जुलता हो। तुलसीदास के यहाँ मैं पुनः बहुत सी चीज़ें अब उसको काट छाट रहा हूँ, वो ये है कि, और इस बात को रेखांकित किया रामविलास शर्मा जी ने कि स्वाधीनता का मामला दिखता है विवाह को लेकर के। ऐसे तो स्वाधीनता तो आप देखेंगे तो उनके यहाँ बहुत ऐसी चीजें मिलेंगी जो स्त्री स्वाधीनता पर उन्होंने प्रतिकूल बातें कही हैं। आ, और और खुद राम से कहलवाई एक जगह पर आ, कि आ, महावृष्ट भई चल फूट कियारी, जिम स्वतंत्र भय बिगरहि नारी। आ, बारिश हुई है और तगड़ी बारिश हुई तो उसमें जो क्यारी बनाई जाती खेतों में वो फूट जाती है, जैसे कि स्वतंत्र होने पर स्त्री बिगड़ जाती। ये कोई दूसरा नहीं कह रहा है, ये राम ही कह रहे हैं, अपने भाई से कह रहे हैं, लक्ष्मण से कह रहे हैं। आ, तब तक जो है वो आ, सीता का हरण हो चुका है और राम बताते हैं, जो शुरुआत इस प्रसंग की होती है, इसलिए जब भी कोई चीज उद्धृत करे प्रसंग मालूम होना चाहिए। तो कि घन घमंड गरजत नभ घोरा, प्रियाहीन डरपत मनमोरा। एक डरा हुआ, प्रिया साथ में है नहीं तो डरा हुआ हूँ, डरा हूँ अपने लिए नहीं, प्रिया के लिए डरा हुआ हूँ, क्योंकि ये प्रसंग और भी जगहों पर आया है। तो मेरा मन डरा हुआ है, मेरा मन डरा हुआ है। और फिर फिर उसके बाद में कहना शुरू करते हैं। तो जो भी समाज में चलता है, क्योंकि उसमें मैं एक बात कह दी है, मैं, क्या कवि ने कह दी है कि आ, कहत अनुज सन कथा अनेका, आ, अपने छोटे भाई से वो तरह तरह की कथाएं कह रहे हैं। भगति विरति नृपनीति विवेका, उसमें भक्ति की बात भी है, विरक्ति की बात भी है, राजा की नीति भी है, ये सब चीजें हैं। तो उसके बाद में ये है कि आ, जिम स्वतंत्र भय बिगड़े नारी, तो अब ये नृपनीति है, ये भक्ति परंपरा से बात आई हुई है, ये योगी परंपरा से बात आई हुई है, हम नहीं कह सकते, लेकिन कहा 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 गया है राम के मुख से, तो क्योंकि राम के मुख से ये भी कहा गया है इसी में, दादुर धुन चहु दिशा सुहाई, वेद पढ़हि जनु बटु समुदायी, कि जगह जगह बारिश हुई है, मेढक बोल रहे हैं, लगता है कि ये जो वेद पाठी जो बालक हैं वो पाठ किए जा रहे हैं। जितना अर्थ मेढक के बोलने में है उतना ही अर्थ इनके वेद पढ़ने में है। वेद पढ़े जन, ये जो उत्प्रेक्षा है बहुत काम की है। इस पर लोग वो करते हैं कि देखिए कितनी अच्छी बात कही, आ, कितनी सबरसी बात कही, लेकिन ये वाला आता है तो दूसरा बन बन जाता है, आ, दूसरी बात आ जाती है। तो वो वो मतलब कनेक्ट करके देखेंगे तो थोड़ा बैलेंस भी होगा। आ, एक जगह पर वो कहते हैं, आ, राम से कहलवाते हैं कि आ, बरु अपजस सहत्यों जग माही, नारी हानि विशेष क्षति नाही। कि ठीक है सीता को ले गए थे रावण, ले जाते, अपजस ही तो मिलता, अब अपने भाई को गंवा दिया ला करके, ये तो बड़ा स्त्री का कहें कि स्त्री की हानि कोई बड़ी बड़ा नुकसान नहीं है, ये राम कह रहे हैं। स्त्री का स्त्री की हानि हो जाए, कोई उठा ले जाए, अपहरण हो जाए, मर जाए, मार दी जाए, ये कोई बड़ी, भाई का जाना बड़ी बड़ा नुकसान है, बड़ी क्षति है, तो ये है। लेकिन लेकिन जब आप पूरे प्रसंग को पढ़ेंगे तो उसमें लिखा है उन्होंने कि यही विधि करत प्रलाप, राम जो है प्रलाप कर रहे हैं, तो प्रलाप में कही गई बात आप तो कैसे हो सकती है, प्रामाणिक कैसे हो सकती है, क्योंकि इसके अलावा भी कई सारी बातें इसमें कही हैं जो अस्वीकार्य हैं। कहा है कि निज जननी के एक को मारा, अपनी माँ का अकेला बेटा था लक्ष्मण के लिए, जबकि दो बेटे थे। तो प्रलाप में तो भाई संगति तो हम नहीं तलाशते ना, आ, हम नहीं देखते कि ये चीज उचित है कि अनुचित है, भाई प्रलाप किए जा रहे हैं तो कुछ भी बोल देंगे, उसी कुछ बोलने में ये बात आई है, नारी हानि विशेष। फिर ये भी कहते हैं, माने एक बात नहीं कि आ, म, अगर मुझे मालूम होता तो मैं यहाँ मतलब वहीं रह जाता, यहाँ आता ही नहीं। आ, म, जंगल में। तो तो प्रलाप, तो ये ये मैं प्रसंग की बात कर रहा हूँ, प्रसंग ध्यान में रहेगा तो फिर तो भी मतलब समझ में बात आएगी। आ, जो मैं ये कह रहा हूं कि ये स्वाधीनता का सवाल स्वाधीनता के शब्द के साथ आया है विवाह के प्रसंग में, और रामविलास जी ने कहा है कि मैं इसलिए मानता हूं कि ये प्रगतिशील नजरिया है कि आ, जो दो विवाह हुए हैं आ, इस इनके इस कथा कृति में आ, मानस में, आ, सीता का राम से, पार्वती का शिव से, पार्वती का शिव से पहले हो जाता है। तो कहा ये दोनों ही आ, विवाह पहले प्रेम हुआ है, उसके बाद विवाह हुआ है। तो ये इस मामले में इस मामले में सप्तर्षि समझाने आते हैं कि देखिए ये बेमेल विवाह है, शिव से विवाह मत करो, ये बेमेल हो जाएगा। कहाँ तुम इतनी सुंदर, इतनी समझदार राजा की बेटी, सब तरह से तुम्हारे योगी विष्णु हैं, दिखाई पड़ते हैं, शिव नहीं है। तो उन्होंने कहा जाकर मन रम जाहि सन सो ते ही सन काम। कंपेटिबिलिटी का मामला यह है कि उसमें धन नहीं देखते, उसमें बुद्धि भी नहीं देखते, उसमें आ, उसका उसका सोशल स्टेटस भी नहीं देखते, क्योंकि शिव तो अकुल हैं, उनके कुल का पता नहीं है, तमाम देवताओं में वही अकेले हैं जो अकुल कहे जाते हैं। और इसी तरह से जो वो प्रसंग है जाति को लेकर के शिव को बात कही कही गई है कि जब दक्ष ने यज्ञ किया है तो जाती हैं तो शिव के उस पर शिव को नहीं आमंत्रित किया गया है और बताया गया है कि उनके कुल का ही पता नहीं है कि किसके बेटे हैं, तो ऐसे को हम क्यों आमंत्रित करें। तो लिखा है कि यद्यपि तरह तरह के दुख होते हैं समाज में, दुनिया में, लेकिन जातिगत अपमान सबसे बड़ा अपमान है। यद्यपि जग दारुण दुख नाना, सबसे कठिन जाति अवमाना। जातिगत अवमानना सबसे उस, उसको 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 सहना बिल्कुल असहनीय, वो असहनीय है, उसको सहना दुष्कर। और उसके बाद में आ, सती जलती हैं और फिर यज्ञ विध्वंस होता है। आ, लिखा है कि यद्यपि दक्ष थे, योग्य थे, लेकिन जो सत्ता है, ये जो कुर्सी है, वो दिमाग खराब कर देती है। कितना भी कोई आ, मतलब संतुलित क्यों ना हो, कुर्सी मिल जाती है तो दिमाग तो खराब होता ही होता है। तो वो एक चीज है। तो वहां पर आ, जो आ, मतलब विदा करने वाली हैं, शादी हो रही है, तो जो मैना है, जो उनकी पार्वती की माँ है, वो कहती हैं कत विधि सृजी नारी जग माही, पराधीन सपने सुख नाही।
ये पराधीनता में सुख जो है, ऐसे तो आप मान लीजिए धन नहीं है हमारे पास तो आ, सपने होए भिखारी नृप, तो आ, वो भिखारी भी राजा हो जाता है। हैं, आपका कहें कि खेत इस बार फसल नहीं हुई तो भी आपने सपना देख लिया कि नहीं फसल लहलहा रही है या मेरा पूरा बखार गोदाम भरा हुआ है, वो तो सब कर, वो सपने में सुखी हो जाएंगे, लेकिन पराधीन है, पराधीन व्यक्ति को सपने में भी सुख नहीं मिलता। स्त्री ऐसी ही है जो पराधीन है वो सपने में भी सुख नहीं, वहां पर भी आ, जो है वो उसको उसको चीजें घेरे रहती हैं, सुख नहीं मिलता। पराधीनता इतना बड़ा, पराधीनता पाप है जान ले हुरे मीत, ये बात कही है, कही जाती है कि ये रैदास की है। रैदास के मूल पाठ में नहीं मिलता, लेकिन उनको ये मतलब मिलता है, ये कहा जाता है कि ये उनके साथ आ, मंसूब है, उनके साथ संबंधित है। ये ये कथन रैदास का है, पराधीनता का मामला कि पराधीन आ, जो है सबसे बड़ा अभिशाप है पराधीनता। तो यहाँ पर ये कहते हैं, और यही बात फिर दोहरा दी गई है जब सीता आ, की विदाई हो रही है तब आ, कि बहुर बहुर भेंट ही महतारी, कहाँ ही बिरंची रची कतनारी। विधाता ने स्त्री को बनाया ही क्यों, वो चीज वही दोहराई, स्वाधीनता नहीं है। यद्यपि ये स्वयंवर है, जो सीता का मामला है वो स्वयंवर का मामला, लेकिन हम जानते हैं स्वयंवर में ये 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 भ्रामक शब्द है स्वयंवर। जब एक शर्त लगा दी गई है कि जो धनुष तोड़ेगा उसके साथ, तो तो स्वयंवर कहाँ से हुआ? जो भाई भाई कोई मद्यपी तोड़ दे, कोई कहें कि निहायत क्रूर व्यक्ति तोड़ दे तो उसके साथ शादी होगी, तो उसमें स्वयंवर का, स्वयंवर तो यह है कि स्वतंत्र होकर के, जैसे सावित्री को मिला था, सावित्री से कह दिया पिता ने उनके कि जाओ जो तुम्हारी इच्छा आए उससे शादी करो, तो उन्होंने सत्यवान का चयन किया, वो तो ठीक है। लेकिन ये जो होता है द्रौपदी वाला मामला या सीता वाला, कहने के लिए स्वयंवर है, स्वयंवर अंबर नहीं है। ये तो कहें कि पहले से शर्तें तय हैं, टर्म्स कंडीशंस पहले से तय हैं, उसके अनुसार जो वो करेगा उसके साथ मतलब आप बात दिए हैं शादी करने के लिए। तो एक तो यह है जो स्त्री पात्र हैं, नासिरा शर्मा जी कहती हैं कि अगर आप मानते हैं कि स्त्री व्यक्ति है तो वो अच्छी भी होगी बुरी भी होगी, सभी स्त्रियां अच्छी होती हैं, आपने एक भी बुरी स्त्री का चरित्र खींच दिया तो आपको फिर एक उसमें डाल देते हैं कि आप मिसोजिनिस्ट हैं, आप स्त्री दोषी का, ये ठीक नहीं है। वो भी उसी तरह से छल कपट करती हैं, उसी तरह से धोखा देती हैं जैसे कि पुरुष देते हैं। व्यक्ति के रूप में पहचान होनी चाहिए। और ये बात मैंने तो कही रही हैं, ये बात कही गई है जो जिसको हम कहते हैं पहला इतिहास भारत में व्यवस्थित, कल्हण की राजतरंगिणी में।
राजतरंगिणी तो साहित्य के लिहाज से तो बहुत उत्कृष्ट कविता है, लेकिन उस पर बात करने का वो नहीं है। उसके आ, किसी उल्लास में, उल्लास है तरंग, तरंग में ये बात कही गई है कि स्त्री के बारे में कोई एक राय बनाना कि वो अच्छी अच्छी है या वो बुरी बुरी है, कहा ये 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 ना समझी है। वो भी उसमें भी मतलब भांति भांति की स्त्रियां हैं, इसलिए इसलिए एक राय बनाना उसके साथ इंसाफ नहीं है, उसके साथ न्याय नहीं है। ये न्याय नहीं है मैं कह रहा हूँ, उसमें नहीं है। उसमें इतनी बात कही गई है कि आ, आपको देखना चाहिए कि वो उस, उसकी उसकी उसका स्वभाव का, उस पर्टिकुलर स्त्री का स्वभाव कैसा है, फिर उसके बारे में राय बनाए, जनरल कोई राय न दें। ये जो है कल्याण नसीहत देते हैं। जो बात है, जो जो जब जाती हैं उनके पास सीता पार्वती के पास कि देखिए मैंने एक लड़का देखा है और वो तो बिल्कुल मेरे अनुकूल है, तो उस पर पार्वती मानो कहती हैं, पार्वती तो बोलती नहीं है, उनकी तो मूर्ति है, खसी माल मूर्त मुस्कानी, कि माला जो है नीचे आ गया तो मानो की मूर्ति मुस्करा पड़ी। तो वो जैसा आपके भीतर है वैसा वो दिखाई पड़ेगा, वैसी मूर्ति दिखाई पड़ेगी। तो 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 मानो वो कहती हैं, मानो कवि कह, कहता है, और ये ऐसा छंद है जो जितने ऐसे उत्तर भारतीय और पश्चिम पश्चिमोत्तर भारतीय परिवार हैं उनमें रोज गाया जाता है। मनुजाहि राचौ मिलिय सोई बर, सहज सुंदर सामरो, करुणा निधान सुजान शील, स्नेह जानत रावरो। मन में जिस वर को रचा है तुमने, जो जो उसकी रूपरेखा बनाई है कि मेरा जीवन साथी ऐसा हो, वही मिलेगा जो तुम्हारे स्नेह को समझेगा, तुम्हारे स्नेह को समझेगा। कंपेटिबिलिटी का मामला यही है कि आ, आप आप उसके प्रेम को समझें और आपके प्रेम को वह समझे। सो मनु सदा राहत तो ही पाही, जानु प्रीत रस इतने ही माही। कि वो मन तो तुम, राम कहते हैं वो मन तो तुम्हारे पास रहता है, प्रेम का रस इतने में ही समझ लीजिए, मैं कहूँ तो कैसे कहूँ, किससे कहूँ। तो ये जो है कि कि जिससे आपने मतलब जैसा आपने तय किया है वही मिलना चाहिए आपको वर। ये एक ये जो सद्भावना है, सदिच्छा है, ये ये ध्यान देने की बात है। जो स्त्रियां हैं, मंदोदरी है, तारा है, दूसरी हैं, उसमें आप देखेंगे प्रायः सबके प्रति बड़ी सहानुभूति रखते हैं। राम से भी कहलवाते हैं, मारते हुए बाली को मार रहे हैं शायद, मूढ़ तो ही अतिशय अभिमाना, नारी सिखावन करस न काना।
कि हे मूर्ख, तुम बहुत घमंडी हो, स्त्री जो कह रही है उसको सुना नहीं और मरने चले आए। तो स्त्री जो कह रही है, इसलिए मंदोदरी को आप देखेंगे तो मतलब उसमें कोई कहीं कोई दोष दिखता ही नहीं, ऐसा उसका चरित्र गढ़ा है। इस तरह से तारा का भी, लेकिन मंदोदरी पर बहुत ध्यान दिया है, उसका चरित्र बहुत अच्छा बनाया है। तो वो एक चीज उनके यहाँ दिखती है। आ, जो आ, बात है प्रेम को लेकर के, राम कहा सब कौशिक पाही, सरल स्वभाव छुअत छल नाही। राम ने पहली बार देखा सीता आ, को और खलबली मची, खलबली मची तो अपने को संभाल नहीं पा रहे हैं, संभाल नहीं पा रहे हैं तो आए आ, उस वाटिका से होकर के, तो विश्वामित्र से सारी बात कह दी मन की। हाँ, फुसफुसाहटों वाला मामला नहीं है, हाँ, जिसको कहते हैं विस्पर्स में चलता है ये सारी बात, वो नहीं, सब खुल करके कहा कि ऐसा मैंने उस लड़की को देखा और राजकुमारी उसी के लिए यज्ञ हो रहा है, धनुष यज्ञ हो रहा है, और मैं तो अपने को आ, म, म, वश में नहीं रख पाया। करत बत कही अनुज सन, मन सिय रूप लोभान, मुख सरोज मकरंद छवि करत मधुप यूपान। मैं अपने को संभाल नहीं सका, बात कर रहा था और देख रहा था उसकी तरफ मैंने, और, और, और उसकी भी वही स्थिति थी। तो ये है कि जो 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 प्रेम को लेकर के एक जो खुलापन है, पहली बार जो है वो तुलसीदास बताते हैं कि राम का जो जीवन बोध है, जो जीवन दृष्टि है, वो बदल गई है। उससे पहले राम ने कभी चांद नहीं देखा था। चांद उगता था, रोज उगता था, लेकिन कभी देखा नहीं था। <laughs> हाँ हाँ। तो कहा कि अब बैठे हैं, पहले पहला पहर है और चांद उगा। हाँ, चांद उगा तो चांद पर निगाह क्यों गई? क्योंकि चांद का आ, जो है आकार सीता के चेहरे से मिलता जुलता है। हम्म प्राची दिश शशि उयौ सुहावा, सिय मुख सरिस देख सुख पावा। फिर बहुर विचार, उपमान और उपमेय का मामला है, तो उपमान छोटा हो जाता है, उपमेय बड़ा हो जाता है। ये चीज चलता है कि फिर विचार किया कि चंद्रमा में इतने सारे इतने सारे दुर्गुण हैं और सीता में तो वो जो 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 मतलब इन्फेचुएशन की हाइट अभी है, ऐसा ऐसा प्रबल आकर्षण, तो उसमें कुछ कुछ कह, कहते रहते हैं और पूरी रात जगते हैं। जब लक्ष्मण की आंख खुलती है तो राम जगे हुए हैं, लक्ष्मण को लग जाता है कि भाई तो गए। हाँ, और, और लक्ष्मण कहते हैं कि नहीं नहीं, मैं ये जो सीता जो है तो तुम्ही को मिलेंगी, कोई और ले नहीं जा सकता उनको। तो इस, इस तरह से संभालते हैं। हाँ, और इसी तरह से संभाला है फिर हनुमान ने। अब जब वहां पर पहुंच गए हैं लंका के, ये रामविलास जी ने लिखा है कि निराला जो जहां पर भी होड़ करते हैं तुलसीदास से लड़खड़ा जाते हैं, होड़ नहीं करनी चाहिए उनको, माने उस कवि को प्रतियोगिता का मामला नहीं होना चाहिए। तो तो उन्होंने कहा कि भाई जब हारने लगे तो राम, तो उनको म, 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 क्या है, जागी पृथ्वी तनया कुमारी का छवि अच्युत। हाँ, वो अब ये ये सीधा है, ठीक है, ये ये व्यंजना का मामला नहीं है। लेकिन लेकिन तुलसीदास के यहाँ आप पता नहीं कर पाएंगे कि, कि कहना क्या चाहते हैं। आ, समुद्र पर पुल बन गया है, उतर करके चले गए हैं, सुबेल पर बैठे हुए पर्वत है, तीन त्रिकूट में तीन पर्वत हैं, सुबेल पहले है, उसके बाद में सुंदर है, दूसरा कूट है, इसलिए सुंदर कांड कहा गया है, जहां पर लंका बसी हुई है। उसके बाद में तीसरा, तो मध्य वाले में लंका बसी हुई थी। आ, तीसरा कूट है, कूट माने पर्वत होता है, जिसको माल भी कहते हैं, को माल दे हैं विशाल। तो आ, ये आ, कि नजदीक पहुंच गए हैं, नजदीक पहुंचने पर बहुत बहुत याद आती है, बिल्कुल जब पास में पहुंच जाइए तो फिर उनकी निगाह जाती है कि चंद्रमा उगा हुआ है, तो पूछते हैं कि आ, कहा तो सबहि देखहु शशि है, मृगपति सरिस असंख, आ, कि देखो चंद्रमा हुआ, इसके बारे में बताओ, तुम लोग बताओ। तो कोई कहता है कि आ, ये कहा कि इसमें जो बीच में श्यामता है ये क्यों है, इसके बारे में कुछ बोलो। अब का सुनना कुछ और चाहते हैं, लेकिन मैंने कुछ सवाल कुछ इस तरह से कर रहे हैं कि लोग समझ ना पाए। तो किसी ने कहा कि देखिए ये श्यामता इसलिए है कि पृथ्वी की छाया पड़ रही है। हम्म, ये वैज्ञानिक उत्तर पहले आया है। उसमें दूसरे ने कहा कि जी वो जो बीच का हिस्सा है वो तो खा लिया गया है, इसलिए वो कहें कि वो उसकी छाया है, मतलब पीछे का जो हॉलो है, जो खालीपन है, वो काला दिखाई पड़ता है। तो राम को लगा कि कोई मेरे वहां तक पहुंचेगा नहीं, तो उन्होंने खुद ही अपना लपक लिया, कहा कि ये जो है वो हम बिरहियों को परेशान करने के लिए ये इसके यहाँ ये कालापन है, क्योंकि इसका भाई जो है वो समुद्र से तो हलाहल भी पैदा हुआ था, चंद्रमा भी है और हलाहल भी है, तो कहा कि वो वहीं से आया हुआ है। और ये विष संयुत कर निकर पसारी, जारत बिरहवंत नर नारी, मुझको भी जला रहा है और मेरी प्रेयसी को भी जला रहा है। ये तो ये जो बराबर का मामला, कंपेटेबिलिटी का मामला है, पुरते निकसी रघुबीर बधु धरि धीर दये मग में डगदोय झलकी भरी भाल कनी जलकी। ये जो निकले, थकान हो गई है, राम को तब नहीं पता है। जब वो कहते हैं कि लक्ष्मण तो गए हुए हैं पानी लेने के लिए, तब मालूम हो जाता है। हाँ, तो बैठ जाते हैं और कांटा निकालने लगते हैं राम। हाँ, राम अब कांटा, अब कांटा दूसरा कोई निकाल नहीं सकता, और कब तक निकलेगा कांटा ये भी नहीं जल्दी कर सकते कि जल्दी चलो अब अब, अब, अब लेकिन बैठ गए हैं और कांटा निकाल, बैठा बैठना मतलब बैठ नहीं सकते, उस तरह से झुकने झुक करके कांटा निकाल रहे हैं। उस वक्त पिय की लखी आतुरता पिय की अखियां अति चारु चली जल चोय। जो जो प्रियतम का स्नेह है, नाह नेह नित बढ़त बिलोकी, हर्षित राहत दिवस जिम कोकी। जैसे दिन में चातकी प्रसन्न रहती है, वैसे ही देखती हैं सीता कि राम का प्रेम थोड़ा सा रोज बढ़ जा रहा है मेरे प्रति, थोड़ा बढ़ जा रहा है, हैं? वो वो इसी समय की का वो बरवे है और उसी इलाके का है। बरवे में ये है कि विवाह हो गया और वो रात्र के अंतिम प्रहार में तो प्रियतम आते हैं, हैं प्रियतम का तब तक दीपक उपक बुझा दिया जाता है, तो प्रियतम का तो मुंह देखा नहीं है, लेकिन उसका मन है नायिका का कि प्रियतम का मुख एक बार देख तो ले, तो वो किसी किसी उपाय से घर में अपने आग लगा देती है। दीपक दीपक गिर गया, आग लग गई, आग लग गई तो उसमें तो सब कुछ दिखाई, उसमें तो बुझा नहीं सकते ना, तो उसमें उसका प्रियतम भी, मतलब उसका प्रियतम भी आ गया, वो भी आग बुझा रहा है। और और फिर सास कहती है कि अरे वो आग बुझा, तुम पानी तो कम से कम दे, उसका हाथ बढ़ा। तब उसको लगता है अरे यही है मेरा जो है वो प्रियतम यही है। तो लिखा है आग लागी घर जरिगा बड़ सुख कीन। आग लगी घर जल गया बड़ा, लेकिन मुझे बहुत अच्छा लगा। आग लागी घर जरिगा बड़ सुख कीन, पीयू के हाथ घैलवा भरी भरी दीन। घैलवा नहीं घड़ा, अपने प्रियतम के हाथ में मैंने भी उसी तरह से बाहर निकल करके श्रम किया और जो योगदान उनका है बुझाने में वो मेरा भी रहा। दुनिया ने देखा और मैंने अपने प्रियतम को देखा। तो ये ये बड़ा सुख है, ये बड़ा सुख है। तो ये हम इतने चार सौ साल बाद में, पाँच सौ साल बाद में, अभी पचास साल में दुनिया बहुत बदली है। पचास साल में ही लगता है पचास साल पहले की बात हमको समझ में नहीं आती। तो ये मुझे लगता है कि अंतिम चीज स्वाधीनता को लेकर के दो असमंजस में है तुलसीदास, और आ, एक जगह मंथरा से कहलवाते हैं कि मैं परबस क्यों हूं, पराधीन क्यों हूं, क्योंकि मैं कुरूप, कुरूपता से पराधीनता का संबंध है। हाँ, करी कुरूप विधि परबस कीन्हा, बाबा सो लुनिय लहिय जो दीन्हा, विधाता ने, कुदरत ने मुझे कुरूप कर दिया और मैं इस तरह से दासी बना दी गई। मैं बाकी मैं दासी होने लायक नहीं थी इनकी, आ, म, लेकिन मैं परबस हो गई, कुरूपता का संबंध। लेकिन अगर आप सुंदर हैं तो क्या आप आ, क्या आप स्वाधीन हैं? तो कहा नहीं, तब भी स्वाधीन नहीं है। सुंदरता भी आ, आप देख लीजिए, मिस वर्ल्ड से लेकर के और मिस यूनिवर्स तक जो चार पांच चलती हैं प्रतियोगिताएं, उसमें वो स्वाधीन होती हैं क्या? मैंने जिस दिन वो घोषित होता है कितने एग्रीमेंट करने होते हैं, किसी का दो साल, किसी का पाँच साल, किसी का आठ साल, किसी का बारह साल, कि जो भी मतलब जब भी आप वो लगाएंगी क्या कहते हैं शैम्पू, तो ये ही हमारा वाला, दूसरे का प्रचार नहीं कर सकती। जो म, म, कहें कि टॉयलेट शॉप इस्तेमाल करेंगे तो हमारा वाला, दूसरे पैसे दे रहे हैं आपको, आपको आपको यहाँ तक पहुँचाया है, आपको बनाया मिस यूनिवर्स। तो ये ये जो है, सीता को आश्चर्य है कि पार्वती इतनी सुंदर, विश्व सुंदरी कहा है, विश्व सुंदरी, और फिर भी स्वतंत्र कैसे हैं? ये सुंदरता जो है वो परतंत्रता लाती है। कोई आपको अपनी प्रॉपर्टी समझ करके, चाहे वो कोई कंपनी हो, चाहे कोई पुरुष हो, कोई सामंत हो, वो अपने घर में बंद कर लेगा। तो भव भव विभव पराभव कारण विश्व विमोहन स्वबस बिहारन, कि ये जो पार्वती हैं वो विश्व विमोहन, विश्व सुंदरी हैं, और फिर भी स्वबस अपनी मर्जी से कहीं भी घूम लेती हैं, कहीं भी चली जाती। ये कैसे? अगर अगर ऐसा मेरे साथ भी हो जाए तो बड़ा अच्छा हो। तो ये ये तारीफ करते हुए कि ये ये सुंदर होने के बावजूद छबिगृह दीप शिखा जन बरई, ऐसा कहा है उनके बारे में। सुंदरता का तो कोई वो नहीं छोड़ा है तुलसीदास ने कि सब उपमा कभी रहे जुठारी। तो अब वो ऐसी सुंदर जैसी पार्वती हैं वैसी सीता हैं, और, और सीता जानती हैं कि सुंदर होना स्वाधीनता के पर मतलब बहुत बड़ा संकट है, और लेकिन फिर भी एक ऐसी स्त्री है जो सुंदर भी है, स्वाधीन भी है। तो मैं मतलब मेरे लिए वो आदर्श है, वो स्थिति आदर्श, ये चीज है। एक प्रसंग है, वहां से मैं खत्म कर रहा हूं अपनी बात, वो ये है कि जब घर में कोई मर जाता है तो उस दिन रोना होता है, अगले दिन कोई आ गया ना रिश्तेदारों में तब रोना है, महीने भर भी कोई आ जाता है तो रोना होता है। ये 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 परंपरा है। तो दशरथ के मरने के बाद में जो रुलाई हुई सो, सो, सो हुई ही, उस पर तो कलम तोड़ दी। लेकिन जब भरत आए उसके बाद में तब भी वो रुलाई हुई। जब चलना हुआ चित्रकूट तब भी रुलाई हुई। जब यहाँ पहुंचे चित्रकूट में राम से मुलाकात हुई तब भी रुलाई हुई। और जब बीच में ये हुआ जनक मतलब सीता की माँ ने कहा कि मैं अपनी समधिन से मिलना चाहती हूँ। हम तो समधिन के का मिलन कभी होता नहीं है, दोनों मर जाती हैं लेकिन सुनती हैं उनके बारे में, मिलना नहीं होता। लेकिन तो जो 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 मतलब स्त्रियां साथ में बैठती हैं तो किस तरह की बातें करती हैं उसको जानना है तो वो प्रसंग पढ़ना चाहिए। मैं उस पर नहीं जाऊंगा, लेकिन उसमें से एक पंक्ति कहना चाहता हूँ ये बताने के लिए कि किस तरह की समझ है तुलसीदास की। आ, वो ये कि जब आ, मिली एक कहा दोपहर में जब खाना वाना खा लें, अपने किसी आ, उससे दूती से कह रखा था आ, सीता की माँ ने कि जब खाना वाना खा लें तो बताना, तो जाकर मिलने के लिए जाऊंगी। और वहां भी खबर थी कि मिलने आना चाहती हैं, जब खाना वाना तो मालूम हुआ तो पहुंच गई है उनके कैंप में, उनका कैंप अलग लगा हुआ था शिविर, तो वहां तो बैठी और फिर रोना शुरू हुआ। तो कौशल्या ने, तब तक कौशल्या का मतलब आज ही जा चुकी थी, उन्होंने रोक दिया, अब रहने दीजिए, हो गया। ये बड़ी रानी है और इनका प्रेम बहुत गाढ़ा था। तो कहा कि ये जो है ये हम क्यों रो रहे हैं बार बार, इतने लोग रोज मरते हैं, रोज पैदा होते हैं, सब कुछ है। आ, सोच ही सखी लखी निज हित हानि, हमारे हित पर कुठाराघात हुआ है। दशरथ का मरना हमारा प्रेम का नहीं मरना है, हमारे हितों का मरना है। हम हमको जो सुविधाएं मिलती हैं, जो प्रिविलेजेस मिलते थे, जो जो हम, हम हमारी मतलब चीजें पूरी होती थी, वो अब नहीं पूरी होंगी। ये दुख जो है उस कारण से, रो, रोना जो है उस कारण से है, हम इसलिए रो रही हैं, अपने में हमारे हित की हानि हुई। तो ये रहस्य खोल दिया रोने का, जो स्यापा करने के लिए लाते हैं और मतलब घर की महिलाओं से ज्यादा अच्छे तरीके से रोती हैं पंजाब में रुदाली, हाँ। तो <laughs> उन्होंने कहा कि ये हम जो बार बार रोती हैं रोती हैं तो ये हम रोती इसलिए हैं कि हमारे हित की हमारे हित की हानि हुई है, हमारा मतलब ऐसा कोई व्यक्ति गया है जिसके कारण हमारी जरूरतें पूरी होती थी, इसलिए हम रो रही हैं, स्वार्थ के बस हम रो रो रही हैं। ये चीज मतलब वो समझा बताते हैं। तो फिलहाल आ, मैं, मैं इसी पर अपनी बात रोकता हूँ। मुझे मौका दिया, मैं पुनः राजीव सर का, हमारे अध्यक्ष रविकान्त साहब का, आप सब लोगों का बहुत आभारी हूँ। शुक्रिया।
शुक्रिया बजरंग जी। आ, चलिए, बहुत कुछ हम लोग को सुनने को मिला। आपने थोड़ा वक्त तो लिया, लेकिन काफी इधर उधर की बातें भी हुई विषय के अलावा। लेकिन आपने जैसा कहा कि बिना ये सब, चूंकि इतना घटाटोप है तुलसी को लेकर के कि उसको भेदे बिना उस मर्म तक और विषय तक पहुंचना शायद मुश्किल है। और ये बात भी आपने सही कही कि मतलब जब हम स्त्री या स्त्री स्वाधीनता की बात करते हैं, और उस कॉमा को लेकर के मैं अभी भी परेशान हूँ, स्त्री कॉमा स्वाधीनता तो ठीक है, स्त्री स्वाधीनता हाइफन नहीं है तो विषय में। ये मैंने उसको लिखते हुए देखा था और उस पर गौर किया था। तो जाहिर है तो स्त्री पर तो बहुत कुछ है इसमें, और स्वाधीनता को लेकर भी तुलसी में असमंजस है, जिसको आपने रेखांकित किया बहुत खूबसूरती के साथ। प्रेम वाला प्रसंग कुछ नए नए ढंग से उद्घाटित किया, वो भी हमारे लिए बिल्कुल नई टेरिटरी थी और बहुत अच्छा लगा। जाहिर है कुछ ना कुछ सवाल तो विद्वानों में के मन में होंगे ही, कुलबुला रहे होंगे, तो शुरू कीजिए। कौन आएगा सबसे पहले? हाँ, कुछ भी, मजा आया। धनंजय, फिर राजीव।
हेलो। हाँ, आ, ये चल रहा है। धन्यवाद बजरंग जी आ, इस लेक्चर के लिए। दो प्रश्न हैं। एक तो जो आ, जो जो हम पॉसिबल रेडिकलिज्म तुलसी में खोजने की कोशिश कर रहे हैं, उसके सोर्सेस खुद तुलसी में क्या थे? मतलब वो इतना मोटिवेटेड रेडिकलिज्म कैसे हो रहा था उनके अंदर? इस पे अगर हम थोड़ा सा रिसोर्सेज पे बात करें तो बेहतर होगा, क्योंकि जनरली हम ये व्यक्ति का वेंटेज पॉइंट के तौर पे प्रेजेंट करते हैं तुलसी का। तुलसी के फॉर्मेशन में इन रिसोर्सेज का क्या योगदान था, वो एक प्रश्न है। दूसरा, ये सच है कि हम आज के पैमाने में सोलहवीं शताब्दी को जज नहीं कर सकते हैं, लेकिन इससे एक और प्रश्न निकलता है कि जो सोलहवीं शताब्दी के वैल्यूज थे उनको हम फिर क्यों दोहरा रहे हैं? मतलब उस उसी से जुटा जुड़ा हुआ ये मसला है मेरा, बस इतना कहना।
सवाल आपका अगर जुड़ा हुआ है तो
पता नहीं मुझे जुड़ा है
बस, तो फिर पूछ डालिए, है ना।
कुछ नहीं, सवाल भी है कि नहीं ये भी नहीं पता, ऐसे ही एक छोटा सा नहीं आ, अगर हम नहीं, मुझे ये बिल्कुल अच्छा लगा कि स्त्री कॉमा स्वाधीनता, बट ऑब्वियसली कहीं ना कहीं अगर हम दोनों की बात कर रहे हैं तो कुछ तो इम्प्लिसिट या एक्सप्लिसिट नहीं तो इम्प्लिसिट कनेक्शन तो होगा, तभी हम दोनों चीज़ों की आपने इसका उल्लेख किया। तो वो क्या था आपके दिमाग में कि पर्टिकुलरली because ये सोलहवीं सदी की बात है और ये तो है ही कि हम ये इसी चीज़ को बीसवीं इक्कीसवीं सदी में, even nineteen century, late nineteen century में ये स्त्री स्वाधीनता की बात शुरू हो चुकी है बहुत बड़ी तरह, और उस तरह से पहले तो नहीं होगी शायद, लेकिन आ, आ, अगर हम इन चीज़ों को छोड़ दें जो उन्नीस बीसवीं सदी में हुआ है और इक्कीसवीं सदी में, तो उससे पहले इम्प्लिसिट कनेक्शंस किस तरह के हो सकते हैं, उसका हिंट आपने दिया कि अगर हम लोग स्वाधीनता को सोचें इंडिविजुअल चॉइस, एक इंडिविजुअल की क्वालिटी और चॉइस से और और उसकी will say, जैसे कि स्वयंवर की बात हुई, तो अगर उसको स्वयंवर को अगर हम इंडिविजुअल will say जोड़ दें तो तो आपने बिल्कुल ठीक कहा कि ये तो बिल्कुल नहीं है वहाँ पर आ, कोई आ, ये रियल चॉइस तो थी नहीं आ, सीता की, और उनकी विल का भी उसमें कोई ज़्यादा उनको दो शर्त रख दी थी। तो फ्रीडम एज इंडिविजुअल चॉइस तो हमको निकाल ही देना चाहिए अपने दिमाग से, आ, कम से कम उस संदर्भ से। लेकिन उसका मतलब अगर स्वाधीनता आ, कुछ इंडिविजुअल चॉइस से परे अगर हम उसको स्वाधीनता को आ, लाने की कोशिश करें अपने आ, अपने डिस्कशन में, ऐसी क्या स्वाधीनता हो सकती है जो चॉइस और इंडिविजुअल चॉइस से ना लिंक होके कुछ और तरह की हो? अगर इस तरह से सोचें तो शायद आपने जब जो प्रेम पर आपने केंद्रित किया, जिसमें एक म्यूचुअल डिपेंडेंस है, इंटरडिपेंडेंस है, इंडिपेंडेंस नहीं है, एक आकर्षण तो है ही जो आपने रमना की बात करी, लेकिन एक इंटरडिपेंडेंस है, और लव और इंटरडिपेंडेंस में, इंटरडिपेंडेंस के कॉन्टेक्स्ट में लव और लव और इंटरडिपेंडेंस का रिश्ते में जो पनपता है आइडिया ऑफ फ्रीडम एक तरह से, अगर हम उसके बारे में सोचें तो शायद कुछ हमें पता लगे कि सिक्सटीन सेंचुरी के कंसेप्शंस में क्या फ्रीडम का मतलब हो सकता है, जो आज भी रेलेवेंट है, because there are lots of critiques of freedom as you know choice dependent, particularly जो फ्रीडम हम लोग सेल्फ रियलाइजेशन, आपने हित की बात भी करी थी, uh, लेकिन हित थोड़ा शायद, लेकिन self fulfilment, self realization, which is not possible on, by your own effort. It's something which has to be collective. And उसमें एक कंपेनियनशिप भी होती है, फ्रेंडशिप भी होती है, कम्युनिटी भी होती है, और उसमें लव भी होता है। अगर उस तरह से हम लोग सोचें तो शायद हम सचमुच स्त्री कॉमा स्वाधीनता की जगह स्त्री स्वाधीनता, स्त्री स्वाधीनता मतलब हाइफनेटेड की बात भी कर सकें। Even if it's not very contem modern, it may be different from modern Western ideas, but maybe there's something there from which we can still learn. I mean, not replicate, but from which we may get something. Uh, जो रिसोर्स की बात भी की थी। एक तो ये छोटा सा एक सवाल मेरा ये था कि एक जो क्षत्रिय है दशरथ, ये आम बात उनके, तो इसमें जो मोनोगमी की है सारा जो आ, मतलब रामचरितमानस में, शायद मुझे बाकी रामायण का तो नहीं पता, लेकिन कभी ये कि मैं किसी दूसरी स्त्री के प्रति आकर्षित भी नहीं, वो वो बंदा कह रहा है, सोच रहा है, जिसकी जो पिताजी हैं वो तो तीन शादियां तो करी थी, कितने लोगों से आकर्षित होंगे इसका तो पता नहीं, लेकिन शादियां तो तीन चार तीन तीन तो करी थी। तो वहां उसको उसको उन्होंने पूरे पूरा ट्रेडिशन को एक तरफ से रामचरितमानस के अंदर उस पूरे ट्रेडिशन को वो परे कर रहे हैं, उसके अगेंस्ट जा रहे हैं, और एक ही स्त्री से, which is a very modern idea, एक ही स्त्री से प्यार कर रहे हैं, उन्हीं के पीछे पागल हैं और उन्हीं का विरह है, और वो चली गई तो उनको ढूंढ के वापस भी लाना है। ये सब के सब जो है ये एक एक modern idea of love, romantic love, जिसको बोलते हैं, शादी हो गई, पहले शायद था कि नहीं, लेकिन शादी के बाद तो मॉडर्न। तो ये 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 जो idea of love, romantic love, जो उन्नीसवीं सदी अठारहवीं सदी रोमांटिक पीरियड के अंदर आया है, ये ये तो मुझे लगता है जैसे कि जितना हमें मतलब I don't know the actual Ramcharitmanas, वो तो अभी पढ़नी पड़ेगी, बचपन में थोड़ी बहुत जो तब मैं समझती थी नहीं, तो ये इसका क्या है। और एक और छोटी सी बात कि मैं एक बारी फ्रीडम, एक मेरे को एक हमारे, अब वो हैं कि नहीं कहा, लल्लू लल्लू रे जी, हाँ वो गुजर गए ना, लल्लू रे हमारे साथ ऑक्सफोर्ड में थे थोड़ी देर के लिए, और वहां पर उन्होंने एक मेरे को पेपर दिया जिसका नाम था प्रीता, नहीं फ्रीता, फ्रीता, फ्रीता नाम का पेपर। एनीवे मैं उसको भूल गया, लेकिन मुझे हमेशा ये सोचा कि प्रीत और फ्रीडम में क्या कोई लिंक है। और मैंने ऑक्सफोर्ड बहुत सालों बाद, मतलब दशकों बाद, मैंने ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी के अंदर, जो शॉर्टर डिक्शनरी है उसके अंदर I look for the etymology of freedom, और वहां पर उस एटमोलॉजी में प्रीत लिखा हुआ है। मतलब there is a etymological relation between freedom and and love. तो उस, हाँ, अब बिल्कुल संस्कृत वाला प्रीत है, अब फ्रीटा तो I have no idea, मैं अभी तक उसको किसी ने बताया नहीं है कि क्या लिंक हो सकता है। मैं उसके बारे में सोचता रहता हूँ कि लव और फ्रीडम का क्या लिंक है जो कि वहां तक जाता है, इतने ही पुराने तक, मतलब कि जब भी एटमोलॉजिकली लोगों ने लगाया, लेकिन सोच सोचने की बात है।
आप पहले रिस्पॉन्ड करना चाहेंगे? ठीक है, फिर हम लोग बाद में आते हैं।
आ गई है, ठीक है, हाँ बात तो मैं भूल जाऊंगा।
हाँ बढ़िया।
धनंजय जी, आ, एक परंपरा है भारतीय साहित्य की और उसी में तुलसीदास आते हैं। तुलसीदास को अगर आप ध्यान से पढ़ें तो जो प्रचार की बात करते हैं कि मैंने किसी मतलब कोई, कोई सेट ऑफ आइडियाज है जिसके प्रचार के लिए मैं अपना ये लिख रहा हूँ, ठीक है। प्रचार प्रोपेगेंडा वाला डिबेट तो शुरू हुआ जब मैं ये प्रेमचंद ने लिखा कि हाँ मैं प्रोपेगेंडा करता हूँ, मैं प्रचार का लिखता हूँ, प्रचार करना कोई बुरा थोड़ो, लेकिन वो तो माना गया कि ये आयातित है, आयातित नहीं, भारतीय परंपरा है। सेकंड सेंचुरी में, अब वो बी सी भी है ए डी भी है, दोनों के बीच में जो किताब लिखी गई मृच्छकटिक, मृच्छकटिक की बहुत सी बातें ज्यों की त्यों मिलती है तुलसीदास के यहाँ। मृच्छकटिक में पहली बार राज विप्लव होता है। राजा जो है वो उसका नाम पालक है, हुँ? जो पाल पालन करने वाला है, और नाम के बिल्कुल ठीक उल्टा है। आ, उसके यहाँ कोई और है नहीं, माने मंत्रालय पूरा है, जैसे कि इनके यहाँ भी रावण में मंत्रालय पूरा था, ठीक है ना। तो रावण का जो चरित्र चित्रण किया है वो समझिए, वो कभी कभी का रावण हो सकता है। हाँ? भुजबल बसी विश्व करी, राक्षसी को न सुतंत्र, मंडलीक मनि रावण राज करई निज मंत्र। मंत्रिमंडल है लेकिन वो सलाह नहीं दे सकता साहब, वो साहब को कोई कोई परामर्श नहीं दे सकता। रावण तो है अपनी मर्जी से निर्णय लेता है, अपनी मर्जी से राज करता है, राज करे निज मंत्र। पालक वैसा ही है, जो पालक है सेकंड सेंचुरी बीसी वाला, जो ये अवंतीपुरी की कहानी है, उज्जैनी की राजधानी, वहाँ की कहानी, तो वो है और उसका गृह मंत्री है, दो ही हैं और कोई नहीं, उसका नाम शकार है गृह मंत्री का। तो अब ये लेकिन लेकिन वो माने कि असली तो वही है, पालक ही, अकेला रहता है, यज्ञ भी करेगा तो अकेला ही दिखाई पड़ेगा। ऐसा चित्र खींचा है उसके सातवें सर्ग में, अद्भुत है वो। तो अब कैसे हटाया जाए? आ, कविता इसमें दोहावली में तुलसीदास ने लिखा है कि बीच बीच में ऐसे आते हैं राजा, ऐसे होते रहते हैं जो अपनी ही प्रजा पर कोई दुश्मन को आने की जरूरत नहीं है, आ, आ, तोप का गोला बन करके फूट जाता, तब तोप आया आया ही था, लेकिन कहा तोप का मुंह तो दुश्मन की तरफ, लेकिन वो उसी अपनी जनता की तरफ हो जाता है, अपनी जनता पर फूट जाता है, लेकिन वो फिर उनको जाना होता है, वो तो खत्म होते हैं। लेकिन इसमें ये जो एक बड़ा महत्वपूर्ण महाकाव्य है जो गुजरात से आया, ये बात कही, गुजरात के एक बड़े संत थे महामत प्राणनाथ, कहा हमारे यहाँ के लोग तो ऐसे होते हैं कि बातों से ही महल बना देते हैं, तब तक भूमि पूजन भी नहीं हुआ रहता। प्राणनाथ को पढ़िए, वो तो अद्भुत कवि। जो ये हिंदुस्तानी भाषा है ना, गांधी जी ने लिया है, वो उन्हीं से लिया है। उन्होंने कहा कलश गुजराती कलश हिंदुस्तानी।
अपना काम करने के लिए हमको गुजराती चाहिए, लेकिन हिंदुस्तान में अगर हमको कहीं कुछ इस्तेमाल जाना है, बोलना है तो हिंदुस्तानी चाहिए। ये अठारह सौ अठारह सौ में ये बात कही गई है, एटीन सेंचुरी के आखिरी में, नाइनटीन सेंचुरी के शुरू में। तो वो तो उन्होंने ये कहा। तो वो जो माघ ने लिखा, माघ का महाकाव्य है शिशुपाल वध, अकेला काफी है। मैं उसको फिर आऊंगा थोड़ा सा एक मिनट के लिए, वो रेडिकलिज्म की बात जो है ये है कि आ, नारद आते हैं, कृष्ण जो है वो दरबार में है, तो उनसे कहते हैं कि जनता बहुत परेशान है, जो शिशुपाल है ना इसने बिल्कुल त्रस्त कर रखा है, और ये अगर आप सोचें कि कब तक जिंदा रहेगा, एक ना एक दिन मर जाएगा, तो कहा ये ये खुशफहमी है, ऐसा होगा नहीं, दूसरा शिशुपाल आ जाएगा, इसलिए जरूरी है उसको मारना, ऐसे राजा को मारना चाहिए, उसको अपने मृत्यु मृत्यु नहीं मरने देना चाहिए, ऐसा नारद कहते हैं। और फिर उसके बाद में तो उस पर बहस है, लेकिन आ, उसमें जो तैयारी है मृच्छकटिक में, उस वो तैयारी देखने लायक है। आ, वो राजा ऐसा है पालक कि मान लीजिए आपके घर पर चार दोस्त आते हैं, आप मिलकर पांच हो गए, तो राजा के कान खड़े हो जाते हैं, पांच लोग वहां बैठते क्यों हैं? उसका उसका जो खुफिया तंत्र है बहुत बहुत मजबूत, उनके यहाँ पांच लोग रोज बैठते हैं, तो अगले दिन आपको उठा लेगा। और एक हफ्ते से बताया, एक हफ्ते से ऊपर नहीं रहता कोई सजाए मौत। तो उसके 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 नगरी के चार कोनों पर फांसी घर हैं चार, और सब में लाशें लाशें लाशें, और खुले में फांसी दिलवाई जाती है। उसमें चार दत्त को फांसी होती है। सुप्रीम कोर्ट का जिक्र जैसा है उसमें, वो तो कहीं भी मिलता नहीं। चिंता सख्त निमग्न मंत्र सलिलम दूतोर्मिशंखाकुलम, अंतिम जो लंबा एक वर्णन है आ, उसका दसवां सर्ग है कि नीति क्षुण्ण तटम च राजकर्णम हिंस्रई समुद्रायते। कहा ये ऐसा न्यायालय है, न्यायाधीश जो है वो बहुत स्कॉलर है, सब कुछ जानता है, न्याय क्या है या अन्याय क्या है, लेकिन गृह मंत्री पहुंचता है और आ, म, म, अपने पांव से न्यायाधीश ने जो लिख रखा है उसको पोंछ देता, गिरा देता है नीचे। न्यायाधीश को बुरा लगता है, तो कहते हैं कि राजा से कह करके तुम्हारा पत्ता कट करवा दूंगा। अब न्यायाधीश को लगता है कि नहीं, ये तो ये तो मतलब पद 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 तो नहीं जाना चाहिए, पद भी और पद के बाद में जो मिलने वाला है वो भी, तो इसलिए वो समझौते कर लेता है और कहता है कि नहीं, चारुदत्त ने चारुदत्त ने जरूर मारा होगा। एक एक बसंत सेना नाम की आ, कहें कि नर्तकी है, नर्तकी है, तो वो उसको उसको प्रपोज किया था आ, म, म, शकार ने, और उसने मना कर दिया। दस हजार कहा, दस हजार सोने की मुद्रा देंगे, तब भी मना कर दिया। तो क्या है, तो उसको मार दिया, मार दिया तो उसने कहा कि मर गई, चले आए। तो अब अब इससे पहले कि कोई और एफ I R करे, वो खुद ही पहुंच गए और थाने नहीं गए, सीधे पहुंच गए सुप्रीम कोर्ट कि मैंने अपनी आंखों से देखा है शकार को मारते हुए। न्यायाधीशों को पता है कि मारा इसी ने है, उसका उसकी जो इमेज है वो सब कुछ सबको पता है, लेकिन फिर भी वो कहते हैं नहीं तुम्हारा ट्रांसफर करवा दूंगा, तुमको हटवा दूंगा। तो वो तुलसीदास ने लिखा है कि जिनको हम मानते हैं कि ये कभी डेविएट नहीं होते, डेविएट वो भी होते हैं, हाँ, और सबसे पहले न्यायाधीश डेविएट होते हैं। न्यायाधीशों के बारे में कहा कि सबसे पहले वो होते हैं और सबसे आखिरी में जो कमिटेड इंटेलेक्चुअल हैं वो होते हैं। ये ये पांच छह लोगों की लिस्ट दी है, आ, मैं उसमें नहीं जाऊंगा, उसमें फिर अलग अलग बताने में लग जाऊंगा, सिर्फ संकेत कर रहा हूँ। तुलसीदास ने बताया है कि मानस में ही बताया है कि कि जिनको हम मानते हैं कि ये अपनी पोजीशन पर रहते हैं, जिसमें उन्होंने कहा पहले तो न्यायाधीश हैं, फिर दूसरा सेनापति हैं, जो जो सेना के लोग हैं, फिर तीसरा कहा कि जो ज्ञानी हैं, ये क्या कहते हैं कवि हैं, और फिर कहा कि जो कोविद हैं यानी बुद्धिजीवी हैं। सभी सभी फिसलते सभी हैं, हाँ, सबसे आखिरी में ये फिसलते हैं कोविद। तो फिर कोविद का मेरा यह है कि वो वो इंटेलेक्चुअल के बारे में कहा गया है वो, लेकिन फिसलते वो भी हैं जब दबाव पड़ता है, जब प्रलोभन मिलता है, दोनों बातें। तो ये ये परंपरा आत्मसात की हुई है। जो बात आप कह रहे हैं रेडिकलिज्म वाली, जासु राज प्रिय प्रजा दुखारी, सो नृप अवश्य नरक अधिकारी, ऐसे राजा को नरक भेजना ही चाहिए। जो शिशुपाल वध में कहते हैं ये कि ऐसा मत मानो कि अकेला राजा है, आप उंगली लगाएंगे दस देशों के राजा आ जाएंगे उसके पक्ष में। जैसे उन्होंने कहा, जैसे यक्षमा है, तपेदिक, टी बी, एक रोग, एक रोग है क्या? रोगों का एक पुंज है, बीसों रोग उसमें होते हैं, लेकिन नाम एक है कि ये ट्यूबरकुलोसिस है, एक रोग नहीं। इस कहा इसी तरह के इस तरह के आतंकी राजा होते हैं, जनद्रोही राजा होते हैं, इसलिए बहुत सावधानी से तैयारी करने के बाद हाथ लगाइए। तो तो इसमें पांच लोग उनके यहाँ छह लोग बैठते हैं, एक एक गोप कुमार है, आज की भाषा में कहें कि माने कि एक यादव लड़का है, उसके यहाँ बैठते हैं। अब वो पालक को लग जाता है, उठा लेता है, उसको डल डलवा दिया, उसका नाम आर्यक है उस युवा का, डलवा दिया उसको जेल में, उसको फांसी होनी है। उससे पहले उसकी टीम है, उस टीम का एक मुखिया है, उसका नाम शर्विलक है, उसने जेल काट दिया और उनको निकाल लिया। हालांकि वो जो हथकड़ी बेड़ी है दोनों लगी हुई है, वो कहीं और काटी जाती है, और उसमें चारुदत्त जो है वो उसमें थोड़ा सहायक बनता है। एक टीम जो बनी हुई है वो वो टी, उस टी, वो टीम काम करती है। सारे जो राज कर्मचारी हैं मिला लिए गए हैं, सेना वाले मिला लिए गए हैं। और जैसे इस फांसी की सजा दी चारुदत्त को राजा ने, क्योंकि चारुदत्त का भी एक असर है, क्योंकि चारुदत्त के ने अपने पैसे की परवाह ना करके, वो चारुदत्त लगता है कि हमारा भारतीय हरिश्चंद्र है, आ, कि सारा धन उड़ा दिया। उज्जैनी में जितने भी धर्मशालाएं बनी हैं, जितने चिकित्सालय बने हैं, जितने पुल, वो सब उसके पैसे से बने। वो तो उसका असर है, तो उसको उसको भी मरवाना है। और आर्यक को, आर्यक निकल गया है जेल से, तो उसका वो एक खतरा वो है, तो उसको भेज दी भेज दिया उसको फांसी घर में। फांसी घर जाते जाते रास्ते में वो सारी बातें जो दोनों फांसी देने वाले लोग हैं, चांडाल कहा जाता है ना उनको, आहीन और गोह, वो इतने बड़े दार्शनिक हैं, इतनी सारी चीजें समझते हैं। जनता में इतना कायरपना क्यों है? जनता बोलती क्यों नहीं? जनता बोले तो राजा कायर है, राजा कायर है, लेकिन जनता चुपचाप क्यों है? और पूरा वक्त बताते रहते हैं कि अभी भी चारुदत्त से ये समय है, अभी भी चीजें पलट सकती हैं। तो वो जो उनका उनका व्याख्यान है पूरे वक्त का, वो तो अद्भुत है। ये इन सब की छायाएं हैं इनके ऊपर। आप देखें, बहुत महत्वपूर्ण कहें महाकाव्य है भारवी का, हाँ, किरातार्जुनीयम। किरातार्जुनीयम में दुर्योधन बना है सुयोधन, ठीक है, आ, उसको राज्य जो है स्थायी रखना है, तो अब वो जो डोमिनेंस है उसको बदलना है हेजीमनी में, तो कैसे? तो वो बड़ा यज्ञ योग्य करता है, और किसानों के लिए उसने कुछ नीतियां बनाई हैं, और फलाने के लिए बहुत सारी नीतियां बनाई हैं जनता के उत्थान के लिए। लेकिन कहते हैं भारवी कि ये उसकी फितरत नहीं है, ये कुछ समय के लिए है। लगता है कि उसने जिंदा कर दिया है, इतना अनाज दे करके, इतना सिंचाई की व्यवस्था करके, वो है नहीं वो। तो उसको फिर फिर उसके बाद में जो बताया जाता है, फिर युधिष्ठिर क्या कहते हैं, महाभारत की एक कथा ली है जो महाभारत में नहीं है, संकेत महाभारत वाले हैं, वो भारवी का, फिर शिशुपाल वध का, और फिर इनका वाला जो जिस, जिस प्रेम की चर्चा की, उसके लिए सबसे बढ़िया महाकाव्य है नैषध चरितम।
हाँ, बाईस सर्गों का है, ये अठारह सर्ग का है भारवी का, और उनका बीस सर्ग का है माघ वाला शिशुपाल वध, तो तो सबसे बड़ा है। उसमें दमयंती के को हासिल करना है तो इंद्र जो हैं वो लगे हुए हैं, इंद्र के बाद में अग्नि लगे हुए हैं, वरुण लगे हुए हैं, यम लगे हुए हैं, चार पांच बड़े देवता लगे हुए हैं कि चलो इंद्र नहीं मिलते तो हमको मिल जाए, हमको नहीं हमको मिल जाए, हमको नहीं हमको मिल जाए। अब उस वो वो उसका तनाव है। और दमयंती का प्रेम जो है वो नल के प्रति है। तो देव सत्ता और मानव सत्ता के बीच का ये टकराव है। और अंत में अंत में मिलती है जो जो कवि का मामला है, निर्णय है, वो नल दमयंती मिलते हैं, लेकिन उसके बाद में उनके दुखों का तो पूरा मतलब महासागर है, वो उसमें नहीं। ये कह रहे हैं कि ये ये एक परंपरा है, क्रांतिकारी परंपरा है। जिस तरह से मारा गया पालक को, जिस प्लानिंग के साथ यज्ञ भूमि में जा रहा, अकेला जा रहा है, सब लोग सिर्फ दूर दूर बैठ करके देख सकते हैं, और उसमें शर्विलक पहुंचे और आसानी से मार दिया, कोई हंगामा नहीं हुआ, राज्य में कोई उसके लिए बोला नहीं, किसकी आंखों से आंसू नहीं, एक बूंद आंसू नहीं गिरा। तब मालूम होता है कि ये तो कुछ भी नहीं था, ताश का पत्ता था। लेकिन उसके पहले तो ऐसा उसका माने कि पूरा हाँ हाँ घन घमंड है कि अब हम समझेंगे कि भाई ये तो ये तो मतलब हमेशा के लिए है। तुलसीदास ने लिखा, लिखा है कि कि यूं ही मिट जाते हैं, लेकिन जब तक रहेंगे तब तक तबाह किए रहेंगे। ये ये रेडिकलिज्म जो है उस परंपरा से आ रहा है, और ये बड़ी समृद्ध परंपरा है, बड़ी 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 पुरानी परंपरा है, ठीक है, जिसमें जिसमें आ, मतलब राजसत्ता को हमेशा, और वो जो ये आप राजीव साहब कह रहे थे प्रेम और उसका स्वाधीनता अलग क्यों है, मुझे कहना यह था कि स्वाधीनता के लिए सबसे बड़ा खतरा जो है वो मानते हैं देव सत्ता, जो प्रेम नहीं करने देती। प्रेम करेंगे लोग तो स्वाधीन होंगे, लेकिन वो बैठी हुई है, वो प्रेम नहीं कर सकती, वो आप अपने अनुसार कोई निर्णय भी नहीं कर सकते। एक जगह आया है कि नारद को लगा एक जगह कि यहाँ बैठ करके कुछ पढ़ा जा सकता है, कुछ साधना की जा सकती है। अब वो बैठे, बैठते ही उनका आसन डोल गया इंद्र का। तो लिखा है कि ये ऐसा राजा है इंद्र के बारे में जैसे कि वो कुत्ता, हम्म कुत्ता जो है वो देखता है कि उधर से शेर आ रहा है, मृगराज आ रहा है, कुत्ते के पास सूखी हड्डी है, तो उसको लगता है कि कहीं मेरा मेरी हड्डी न छीन ले। तो कहा इसी तरह से तिम सुरपति है न लाज, ये बेशर्म जो है सुरपति। इसी तरह से सरिस्वान मगवान जुबानू, ये कुत्ता है, राजा नहीं कुत्ता, पता नहीं क्यों कुत्ते को ही रखा है सामने। आ, तुलसीदास ने। जब भी राजा का जिक्र आएगा, इंद्र का जिक्र आएगा, तो कुत्ते का मामला लाए आएंगे सामने। लेकिन ये कहते हैं कि ये जो ये, ये जो देव सत्ता है, माने राइट विंग पॉलिटिक्स पर इतनी गहरी समझ, इतनी प्रोफाउंड अंडरस्टैंडिंग आपको अन्यत्र नहीं मिलेगी। ये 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 बहुत बहुत मानी खेज चीज है। और प्रेम वो नहीं करने देते, अरति कर फैलाते हैं, प्रेम नहीं करने देंगे। प्रेम है तो आप निर्भय हो जाएंगे, तो आप निडर हो जाएंगे, माने आप स्वाधीन हो जाएंगे। अधीनता रहेगी लेकिन अपनी अधीनता रहेगी। स्वाधीनता मतलब यही होता है, अपनी अधीनता रहेगी। जो जो पालक है उसमें वो डरता किससे है? आर्यक से डर गया है, ठीक है। आर्यक क्या है? यादव है। अब इसमें जो है तुलसीदास ने पता नहीं क्या सोच करके, अब ये छाया ही है कि लिखा है कि आ, आ, उसमें कि निर्मल मन अहीर निज दासा। स्वाधीन कौन है? ये निर्मल मन का अहीर है स्वाधीन। अब आप अगर आपने मान लीजिए मृच्छकटिक नहीं पढ़ा है तो वो ध्वन्यर्थ नहीं पकड़ पाएंगे कि ये बात आ कहाँ से रही है।
इसके लिए है
हैं? ऐसे ही है, ऐसे ही है। करेक्टर नहीं है इसमें, कोई करेक्टर नहीं है, किसी के लिए नहीं कहा है। तो वो बताते हैं कि जो निर्मल मन का ये यादव है, गोप कुमार है, ये स्वाधीन है। निजदासा माने स्वाधीन, हाँ ये ये स्वाधीन है। तो ये मैं कह रहा हूं कि अलग अलग इसलिए किया है कि ये स्वाधीनता का सवाल पॉलिटिकल क्वेश्चन है, और पॉलिटिकल क्वेश्चन है तो उसको जोड़कर देखना पड़ेगा देव सत्ता से। देव सत्ता हम आज कह रहे हैं, माने वो पारंपरिक शब्दावली है, लेकिन आ, और वो कामायनी में ले जाएंगे तो और क्लियर हो जाएगी। आ, जो जनता है वो खड़ी हो गई है कि ये जो है मनु बड़ा गड़बड़ है, और कहते हैं कि ये जो जनता खड़ी हो गई, रामचंद्र शुक्ल ने लिखा है, ये साम्यवाद की दबी अनुगूंज है। कहा कि बड़ा असर पड़ गया था प्रसाद के ऊपर, जनता को क्यों खड़ा कर दिया? लेकिन लेकिन वो जन, जनता सिर्फ नहीं खड़ी है उस में, मतलब उनका उनका निजी ये नहीं है। तुलसीदास ने जो लिखा है कि ऐसे राजा को नरक भेज देना चाहिए, तो उनका निजी योगदान उसमें है। ऐसा नहीं कि हम उनको काट सकते हैं, उनको डिस्क्रेडिट करेंगे, लेकिन ये परंपरा बता रही है कि सो नृप अवश्य नरक अधिकारी, इसलिए राम को से कहलवाते हैं। ये रावण कैसा है? राज करे निज मंत्र, किसी से सलाह नहीं चाहिए उसको। और राम कहते हैं जो अनीति कछु भाखों भाई, तो मोहि बरजहु भय बिसराई। अगर मैंने कोई गड़बड़ कर दिया तो बता, रोक दीजिएगा, मैं तुरंत अपने को करेक्ट करेक्ट कर लूंगा। ये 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 ये, ये स्पेस उनके यहाँ है।
कहते हैं वो स्त्री वाला प्रेम वाला बताया है, और वो बिल्कुल नई चीज़ है। दो चीज़ें नई हैं जो मैं पॉलिटिकल साइंस के लोगों से पूछ रहा था कि ये कब आई है चीज़, तो उन्होंने कहा ये नाइनटीन सेंचुरी की, का, की बात है, उसके बाद ये चीज़ आई आती है। ट्वेंटी सेंचुरी में जब ये तरह तरह के फेमिनिज्म आया है, ब्लैक कहें कि आइडियोलॉजी आई है, उनका मूवमेंट चला है, तब ये सब चीज़ें आई। तो कहते हैं कि ये जो पतिव्रता होती है, है ना, प्रतिव्रता, प्रतिव्रता का मतलब क्या है? एक वो जो पति है वही वो पतिव्रता। उन्होंने कहा कि मेरा जो राम राज्य होगा उसमें पत्नी व्रता होंगे लोग। ये ये नई चीज है, ये कभी उसके पहले नहीं सुनी गई है। तुलसी ने लिखा है, एक नारी व्रत रत सब झारी, सारे पुरुष एक पत्नी व्रती होंगे। और और उसके बाद में उनको देख करके स्त्रियां भी प्रतिव्रता होंगी। से मन बच क्रम पति हितकारी, तब वो पति की पति पहले उनकी चिंता तो करे। मालूम हुआ कि तू नहीं तो कोई और सही, और पत्नी को प्रति, पत्नी प्रतिव्रता का पाठ पढ़ाया जाए, का ये नहीं चलेगा, पहले तो उनके लिए है। लोकेशन प्लेसिंग जो है महत्वपूर्ण है। पहले पहला उन्होंने कहा है एक नारी व्रत, इस पुरुष लोग एक पत्नी व्रत कर रखेंगे, तब स्त्रियों से आप उम्मीद करेंगे, कहा हमारे यहाँ ऐसा है। दूसरी बात, और उसमें मैं नहीं जाऊंगा लेकिन जाना चाहिए मुझे, जो जो उनका यूटोपिया है, राम राज्य वाला यूटोपिया है, जिसमें वो कहते हैं कि मतलब सभी लोगों को मतलब उन्होंने चार वर्णों का जिक्र किया है, चारों वर्णों को सुविधाएं कब मिलेंगी, न्याय कब होगा, जब राष्ट्रीयकरण हो जाए, जितने भी संसाधन हैं। पानी का मुद्दा उठाया उन्होंने, हाँ, पानी का मुद्दा बहुत उनके यहाँ उठा, पहले पन्ने से आखिरी पन्ने, बहुत पानी, बहुत पानी जो है बड़ा बड़ा सवाल। तो कहा कि जो जो नदियां होंगी वो सब राष्ट्र की, राष्ट्र आज की भाषा है, सब मतलब कि राज्य की होंगी, और तब उनके लिए वहां पर पहुंचना आसान होगा। राजघाट सब विधि सुंदर वर, मज्जहि तहां बरन चारिउ नर, वहां पर चारों वर्णों के लोग नहाएंगे, लेकिन उसको राजघाट होना पड़ेगा, निजी प्रॉपर्टी हो जाएगी तो नहीं नहा सकते, फिर तो जो उनके मर्जी वहाँ तो भाई इतना पेमेंट कीजिए, या फलानी जाति के लोग ही आ सकते हैं। इसलिए कहा राजघाट, और रा, राज्य का होना, प्रॉपर्टी होनी चाहिए, सारे संसाधन जो हैं वो राज्य के अंतर्गत रहने चाहिए, ये उनका मामला है। तो ये स्वाधीनता का जो सवाल है वो अलग इसलिए किया गया है कि प्रेम उसके साथ जुड़ा हुआ है, लेकिन प्रेम से बड़ी चीज है स्वाधीनता। स्वाधीनता रहेगी तभी आप प्रेम अपने अनुसार चयन कर पाएंगे कि किससे आपको प्रेम करना है, कहाँ जाना है, क्या करना है, क्या नहीं करना है। बेगमपुर का जो कॉन्सेप्ट है रैदास का, तो उन्होंने कहा कि हमारा जो बेगमपुर होगा उसमें कोई कहीं जा सकता है, कोई को, कोई जो अपनी मर्जी का व्यवसाय चुन सकता है। ठीक है, ये स्वाधीनता उन्होंने बताई है कि बेगमपुर वो होगा जिसमें जो जो सैल कर सोई सोई सैल करे जो भावे, मरहम महल न को अटकावे। मरहम महल मतलब न्यायालय, न्यायालय तक जाने में जो तरह तरह के अटकाव होते हैं, अटकाव नहीं होंगे। उसके उनके यहाँ जो सुप्रीम कोर्ट का जिक्र है ना, उल्लेख है मृच्छकटिक में, उसमें यह नीतिक क्षुण तटम चराज कर्णम, ये ऐसा न्यायालय है जिसका संबंध नीतियों से नहीं रह गया है। फैसले तो होते हैं लेकिन बिना नीतियों के होते हैं, मर्जी से होते हैं। ये तो फिलहाल इसको मैं और आगे नहीं ले जाऊंगा, लेकिन जो मैं कहना चाहता हूँ यही है कि परंपरा से आई हुई चीज है। आ, म, म, लंबा समय दिया है उन्होंने, कहा बताया है, मृच्छकटिक में बताया है कि मुझे ये नाटक लिखने के लिए ज्यामिति पढ़ना पड़ा, खगोल शास्त्र पढ़ना पड़ा, गणित शास्त्र पढ़ना पड़ा और क्या क्या पढ़ा, तब जाकर के मैंने ये लिखा है। और तुलसीदास कहते हैं नाना पुराण निगमागम वगैरह वगैरह, तो तैयारी का बताते हैं कि भाई ये सब तैयारी करके तब मैं ये कर रहा हूँ। इसलिए आपको जगह जगह पर तरह तरह की चीजें मिल जाएंगी। कई लोग कहते हैं कि मौलिक नहीं है, मौलिक तो सही में नहीं है, मौलिकता का कोई उनका दावा भी नहीं है, चीजें सब कही जा चुकी हैं।
आप आ, कुछ सवाल हैं ऑनलाइन ले लेते हैं, उसके बाद अगर सुधा जी कह रहे हैं, सुधा उपाध्याय आ, क्या है पढ़ो तो।
आती है स्वतंत्रता ही सबसे बड़ा दुर्गुण है। बजरंग <laughs> स्वतंत्र स्त्री सुखी है ऐसा कहना चाहिए। हाँ हाँ अच्छा, स्वतंत्र स्त्री जो है वो सुखी वही है, ये तुलसीदास का पक्ष है। पर इसीलिए इसीलिए वो कह एक जगह कह, के पहले, स्वयंवर के पहले सीता ने ये आ, कहा है कि मैंने उस उस संदर्भ में कि राम सुंदर तो है लेकिन इसमें ताकत नहीं है। हाँ, राम का धनुष तोड़ना कुछ वैसा ही है जैसे, नहीं नहीं, राम का धनुष तोड़ना उसी तरह से संभव नहीं है जैसे शिरीष के फूल से हीरे को काटना।
उनको डर है। हाँ
तो वो वो मतलब उनको ये नहीं मानते कि बहुत बलवान है तोड़ देंगे ना, उन्होंने अपने तरीके से बनाया हुआ है कुछ इस तरह का माहौल, तरह तरह के देवताओं से मनौतियां मांगी हुई हैं। जी
ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका जो आपने सवाल पूछे। मैं एक आध बस चीजें, बस एक तो मैं जानना चाहता था थोड़ा वैराग्य संदीपनी पर आपने छोड़ दिया, कुछ कहा नहीं, थोड़ा कुछ कहिए कि उसमें कैसे वो उनका विमर्श है, फिक्शन नहीं है, है ना, वो कथा नहीं है जिसमें कि तरह तरह के पात्र है ना, बाख्तीन के तरह से आते हो, मल्टी वोकल, वो नहीं। हाँ, एक उस पर तब बात करेंगे, ठीक है, ओके।
नहीं कहूंगा उस पर, सिर्फ इतना कहूंगा उन्होंने उसमें सवाल खड़ा किया है तुलसीदास ने वैराग्य संदीपनी में।
हम्म,
सवाल यह है कि ये जो सांप हैं वो शिखर पर रहते हैं, चोटी पर रहते हैं, ऊंचे रहते हैं, तरह तरह के की सुविधाओं का भोग करते हैं, लेकिन जो श्रम करने वाले हैं, जो पैदा करने वाले हैं, जो अनाज और गुड़ वगैरह वगैरह पैदा करते हैं, वो नीचे रहते हैं। ठीक है, तो ये ये जो गुत्थी है उसको सुलझाया जाए कि कि जो जो कुछ नहीं करते वो शिखर पर, जो सब कुछ करते हैं
जो जितना है दूर मही से वो उतना ही बड़ा है।
<laughs> वर्ण व्यवस्था के समर्थन में एक लाइन नहीं मिलेगी, उसमें स्त्री विरोध में एक लाइन नहीं मिलेगी। ठीक है ना। हाँ, वो तो कहा है, एक निष्ठता की बात की है, लेकिन स्त्री विरोध में कोई लाइन। इसलिए मैं कह रहा हूँ कि अगर आपको उनका विचार देखना है तो जैसे साहित्य का उद्देश्य पढ़ते हैं प्रेमचंद में, वैसे ही हमको पढ़ना चाहिए। साहित्य का उद्देश्य कितना पतली सी पतला सा निबंध है, ठीक है ना, वैसे ही पतली सी किताब है वैराग्य संदीपनी।
तुलसी का मैनिफेस्टो है, है?
बिल्कुल बिल्कुल, वैराग्य संदीपनी, हाँ संदीप जी जी
ठीक <laughs> ठीक है, घोषणा पत्र, ठीक है। तो बहुत बहुत शुक्रिया बजरंग जी, मजा आ गया। ठीक है, आ, ये जो जबरदस्त जो कनेक्शन आपने आखिर में बनाया, आखिर में क्या थ्रू आउट पूरे लेक्चर में, व्याख्यान में, वो बहुत मजा आया। यही है, अंतरपाठ्यता से ही बात बनती है और कहानी से कहानी जुड़ती है और नए नए अर्थ खुलते चले जाते हैं। बहुत मजा आया। सवाल हैं लेकिन सवाल हम बाद में और फिर पूछते रहेंगे आपसे। आपने इतना बढ़िया लेक्चर दिया, बहुत मजा आया। थोड़ा वक्त लगा, आप लोगों ने धैर्य से सुना, आप सबका बहुत बहुत आभार, शुक्रिया।
हमारे विद्यार्थी आए हैं।
बहुत दूर दूर।